Hello and welcome to all of you. Vijay Sarda this side and this is CA CMA Final Direct Taxes and International Tax Amendment Part 2. अगर आप देखें तो इसके पहले वाले पार्ट के अंदर में हम लोगों ने कई टॉपिक्स के Amendment कर दिए थे और जैसे कि मैंने कहा था ये पूरा Amendment दो या तीन पार्ट के अंदर में आ सकता है। तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं पार्ट टू। पहले पार्ट के अंदर में हम लोगों ने इतने टॉपिक के ऊपर डिस्कशन किया था। अगर आपने नहीं देखा होगा तो इस वीडियो के नीचे आपको उसका लिंक मिल जाएगा और जा करके आप देख सकते हैं। इस नोट्स का पीडीएफ कॉपी ऑलरेडी मैंने we learn classes dot com के फ्री रिसोर्सेज पे रख दिया है। साथ साथ में बता दूं जितने भी CA Final CMA Final वाले बच्चे हैं, इनका क्वेश्चन डिस्कशन पूरा का पूरा क्वेश्चन डिस्कशन सारे टॉपिक्स का ऑलरेडी यूट्यूब के ऊपर चालू है, तो प्लीज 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 जाकर के वो जरूर देखिएगा। यस, तो चलिए बात करते हैं सेकंड Amendment की। इसके पहले जो Amendment हो चुके हैं, बेसिक हमने खत्म कर दिया, एग्जम्पशन खत्म कर दिया, पीजीबीपी हमने खत्म कर दिया, अदर सोर्सेस खत्म कर दिया, deduction, MAT, taxation of securitisation trust, investment trust and return of income, इतने टॉपिक्स के हम Amendment कर चुके हैं। आज हम लोग असेसमेंट प्रोसीजर लेने वाले हैं, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन लेने वाले हैं, टीडीएस टीसीएस लेने वाले हैं, at the same time set off carry forward भी लेने वाले हैं और पॉसिबल हो गया, टाइम जम गया तो आज हम कैपिटल गेन वाला भी पार्ट खत्म कर देंगे। तो आज की Amendment की शुरुआत करता हूं मैं असेसमेंट प्रोसीजर से, क्योंकि रिटर्न लास्ट ही हुआ है तो असेसमेंट प्रोसीजर से आज हम लोग शुरुआत करते हैं। गाइज असेसमेंट प्रोसीजर आगे आइए। असेसमेंट प्रोसीजर के अंदर में इस साल काफ़ी चेंजेस आए हैं एंड स्पेसिफिकली एक सेक्शन जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसके अंदर में तो चेंज आया ही आया है और ये इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स का पार्ट बनता है। तो अगर हम देखें आज असेसमेंट प्रोसीजर के अंदर में 143 1, 142 1, 147 टू 152, 153 1 एंड 281 बी, ये वो सारे टॉपिक है जिनके अंदर में Amendment आया है। पॉसिबल है तो एक पेज ले लीजिए, एक पेज के ऊपर लिख लीजिए, ये सारे टॉपिक्स के अंदर में Amendment आया है। चलिए अगर आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे तो आपको कुछ Amendment मैं लिखवाने वाला हूँ। पेज नंबर 65 पे आ जाइए, पेज नंबर 65 पे आ जाइए। दो छोटे Amendment है, जैसे 143 1 को अगर आप देखेंगे एंड uh, 142 1 को देखेंगे तो ये छोटे Amendment है तो इसको हम हाथ से लिख देंगे, और जो बड़ा Amendment है 147 से 152 ये पूरा का पूरा आपका लिखा हुआ है, राइट। मैं साथ साथ में आपको पेज नंबर भी बता दूंगा कि रेगुलर बुक के अंदर में ये कहाँ हमने कवर किया हुआ है, तो इससे आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी। सो जो बच्चे जिनने लेक्चर लिया हुआ है, रेगुलर लेक्चर लिया हुआ है या फिर you know fast track लिया हुआ है, तो उनको ये पेज नंबर सहित भी पता चल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं 142 1 से हम लोग शुरुआत करते हैं, इंक्वायरी बिफोर असेसमेंट। अगर आपको याद हो तो सेक्शन 142 पेज नंबर 65 पे आप लिख सकते हैं, मैंने स्पेस दे के रखा है, right. Section 142 1 inquiry before assessment, Inquiry before assessment याद होगा आपको, याद होगा आपको तो हम पूरा का पूरा असेसमेंट चार्ट पढ़ते हैं। इस असेसमेंट चार्ट के अंदर में जैसे ही आपने रिटर्न भरा, जैसे ही आपने रिटर्न भरा, एओ क्या करेगा, आपका रिटर्न स्क्रूटनी के लिए लेगा। एओ क्या करेगा, आपका रिटर्न स्क्रूटनी के लिए लेगा। और स्क्रूटनी लेने से पहले, स्क्रूटनी लेने से पहले वो क्या करेगा बेटा, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा। ये इंफॉर्मेशन जो कलेक्ट की जाती है ये दो तरीके से कलेक्ट की जा सकती है। एक one forty two one one, one forty two one one और यहां आता है 142.1.2। ऐसे दो पैरामीटर है इस पर्टिकुलर सेक्शन के, अगर आपको याद हो तो। 142.1.1 आपको बोलता है कि जिन जिन लोगों ने रिटर्न फाइल नहीं किया, so AO may require the assessee, AO may require the assessee to file ROI, AO may require the assessee to file ROI। और 142.1.2 में he can call for information and accounts. यानी 142.1.1, 142.1.2 इस सेक्शन के ऐसे दो पार्ट बनते हैं, राइट। इंक्वायरी बिफोर असेसमेंट 142.1.1 में एओ कुछ लोगों से क्या करवा सकता है बेटा, रिटर्न भरवा सकता है। जिन लोगों ने क्या नहीं किया, रिटर्न नहीं भरा होगा। इस रिटर्न को जब भरते हैं हम कहते हैं return in response to notice, return is response to notice. और एक है 142.1.2 जिसके अंदर में क्या होता है बेटा, एओ आपसे क्या मंगा सकता है, इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट या फिर अकाउंट्स, ये तीनों में से कोई भी मंगवा सकता है। अब यहां पे Amendment कहां है, छोटा सा Amendment है, बड़ा ध्यान से सुनना। आज तक ये इशू करने का पावर जो था एओ के पास था। आज तक इंक्वायरी बिफोर असेसमेंट के लिए जो नोटिस देने का पावर था वो किसके पास था, एओ के पास था, दैट इज असेसिंग ऑफिसर के पास था। अगर आपको याद हो हु कैन बी एओ, अगर आपको याद हो हु कैन बी एओ, जरा याद करो, joint commissioner, assistant commissioner, deputy commissioner, yes, income tax officer, ये तीन लोग कौन बन सकते थे, एओ बन सकते थे। ये तीन लोग कौन बन सकते थे, एओ बन सकते थे। तो अब तक 142.1 का नोटिस इशू करने का पावर जो था वो एओ के पास था। इस साल से, इस साल से फाइनेंस एक्ट, फाइनेंस एक्ट 2021 से ये पावर प्रिस्क्राइब अथॉरिटी को भी मिल जाएगा। ये पावर किसको मिल जाएगा, प्रिस्क्राइब अथॉरिटी को भी मिल जाएगा। तो सीधे सीधी बात है, ये ऐड हुआ है फाइनेंस एक्ट 2021 से कि भैया अब तक के ये जो नोटिस था, ये नोटिस इशू करने का पावर किसके हाथ में था बेटा, एओ के हाथ में था। अब यहाँ पे ऑब्लिक करके और करके एक और अथॉरिटी डाल दिया है, प्रिस्क्राइब अथॉरिटी। मतलब अब सीबीडीटी कुछ अथॉरिटीज को नोटिफाई कर सकता है कि इनके जगह पे, एओ के जगह पे ये भी क्या कर सकते हैं, 142.1 का नोटिस इशू कर सकते हैं। मुझे प्राइमरीली लगता है कि ये जो पावर है ये एनईएसी को देंगे, that is national e assessment centres को प्रोवाइड कर देंगे, या फिर, या फिर कोई अदर प्रिस्क्राइब अथॉरिटी जो एनईएसी के अंदर में ऑपरेट कर रहा होगा, जैसे असेसमेंट यूनिट या वेरिफिकेशन यूनिट, इनको क्या दिया जा सकता है, ये पावर दिया जा सकता है। हालांकि ऐसा कुछ अभी बोला नहीं है, अभी सिर्फ इतना बोल दिया प्रिस्क्राइब अथॉरिटी है, तो प्रिस्क्राइब अथॉरिटी बोल दिया तो प्रिस्क्राइब अथॉरिटी है, गेम ओवर, काम खत्म। यस और नो?
सो 142(1 में बस एक Amendment आया है। Amendment क्या है? Amendment बस इतना सा है कि भैया पहले ये जो नोटिस इशू करने का पावर था ये एओ के पास था, अब ये पावर प्रिस्क्राइब अथॉरिटी के पास भी आ चुका है। गेम ओवर, एक Amendment खत्म। सो पहला Amendment जो आया है, पहला Amendment जो आया है एवरीबॉडी, पहला Amendment जो आया है, पहला Amendment था बेटा 142(1 का, इंक्वायरी बिफोर असेसमेंट का, बड़ा छोटा Amendment था, नॉट सो बिग डील। दूसरा Amendment आया है समरी असेसमेंट का 143(1 का। जरा समझिए 143(1 क्या है, इधर आइए। सेक्शन 143(1 समरी असेसमेंट बोला जाता था साहब, समरी असेसमेंट बोला जाता था। अब ये समरी असेसमेंट क्या था जरा याद करके देखना। समरी असेसमेंट में जब भी कोई असेसी रिटर्न भरता था, मतलब अगर रिटर्न भरा नहीं तो समरी असेसमेंट पॉसिबल ही नहीं है, अगर रिटर्न भरा नहीं तो समरी असेसमेंट पॉसिबल ही नहीं है। अगर कोई भी असेसी रिटर्न भरता था तो इसके बाद क्या होता था, इसका मैंडेटरीली समरी असेसमेंट होता था। स्क्रूटनी असेसमेंट, समरी असेसमेंट दोनों अलग अलग चीज है। स्क्रूटनी 143(1 के अंदर में जाता है, जब 143(3 के अंदर में जाता है, जबकि समरी 143(1 के अंदर में आता है। तो समरी असेसमेंट जब भी होता था बेटा तो क्या किया जाता था, कुछ एडजस्टमेंट किए जाते थे। समरी असेसमेंट के अंदर में कुछ एडजस्टमेंट किए जाते थे। याद करो कौन कौन से एडजस्टमेंट होते थे। पहला, अर्थमेटिकल एरर इसके अंदर में क्या करते थे, सुधारे जाते थे। दूसरा, इनकरेक्ट क्लेम इसके अंदर में क्या किए जाते थे, सुधारे जाते थे। यानी जब समरी असेसमेंट होता था, system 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 automatically कुछ करेक्शंस करता था। कौन कौन से करेक्शन सिस्टम करता था? पहले करता था अर्थमेटिकल एरर, दूसरा करता था इनकरेक्ट क्लेम, अगर कुछ आप लोगों ने किया है तो इसको वो सुधार देता था। तीसरा होता था disallowance of losses, disallowance of losses if ROI filed after the due date. तीसरा एडजस्टमेंट जो सिस्टम ऑटोमेटिकली करता था, जिसको हम कहते हैं CASS, computer aided scrutiny software, ये ऑटोमेटिकली कुछ एडजस्टमेंट करता था समरी असेसमेंट करते वक्त। पहला अर्थमेटिकल एरर, दूसरा इनकरेक्ट क्लेम, तीसरा disallowance of losses if return is filed after the due date. अगर return after the due date file किया है तो आपको तो पता है वैसे भी लॉसेस अलाउ नहीं हो सकते कैरी फॉरवर्ड होने के लिए, तो ऐसे लॉसेस क्या कर देता था वो, एड बैक कर देता था आपकी इनकम के अंदर में। चौथा एडजस्टमेंट वो करता था, द फोर्थ एडजस्टमेंट वो किया करता था disallowance of expenditure, disallowance of expenditure as mentioned in, indicated in audit report, as mentioned in audit report. रुकिए, यही Amendment है, यही Amendment है। पहला एडजस्टमेंट सिस्टम करता था अर्थमेटिकल एरर, दूसरा वो करता था इनकरेक्ट क्लेम, तीसरा करता था disallowance of losses if return is filed after the due date, और चौथा करता था disallowance of expenses As indicated in audit report. Auditor ने अगर कुछ एक्सपेंसेस ऐसे ऑडिट रिपोर्ट के अंदर में लिखे हैं जो एक्सपेंसेस अलाउ नहीं होने चाहिए थे, वो लेता था और क्या कर देता था, एड बैक कर देता था। लेकिन आपको भी पता है कई रिपोर्ट, ऑडिट रिपोर्ट के अंदर में कई इनकम ऐसी भी होती है जो एओ मेंशन कर देता है जो आपने क्या नहीं करी हो, कंसिडर नहीं करी हो। यस, यानी वो एक्सपेंसेस ही नहीं लिखता था, कई बार वो इनकम भी लिख देता था कि ये भी इनकम हुई है असेसी को, लेकिन इसमें ये कंसिडर नहीं करी गई है। अब ऐसा एडजस्टमेंट रिटर्न में अब तक नहीं होता था। होना चाहिए, यस होना चाहिए, लेकिन कुछ इनकम है जो वो वहां पे ऑडिट रिपोर्ट में अपने रिमार्क्स में मेंशन करता था, वो यहां पे एडजस्टमेंट करते वक्त होता ही नहीं था। यानी ऑडिटर ने अपना काम कर दिया कोई छुपी हुई इनकम को बाहर लाने का, लेकिन ये चीज टैक्स में आई या नहीं आई इस बात का इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कोई एडजस्टमेंट नहीं करता था। अब ऐसे केसेस में यहां पे Amendment आया, लिखा डिसअलाउंस एक्सपेंडिचर और इंक्रीज इन इनकम, ये वर्ड भी फाइनेंस एक्ट 21 से ऐड कर दिया। डिसअलाउंस ऑफ एक्सपेंसेस और increase in income, disallowance of expenses और इंक्रीज इन इनकम, ये भी वर्ड उनने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। यानी अब अगर ऑडिट रिपोर्ट के अंदर में एक्सपेंसेस ही नहीं, कोई इनकम भी मेंशन्ड है जो आपने रिटर्न ऑफ इनकम में कंसिडर नहीं करी हुई है, वो भी क्या कर देगा, वो एड बैक कर देगा। तो ऐसी इनकम जो आपने रिटर्न ऑफ इनकम के अंदर में नहीं ली हुई है पर ऑडिट रिपोर्ट में वो मेंशन्ड है, तो ये भी इनकम को वो क्या कर देगा, एड बैक कर देगा। तो ये हुआ पहला Amendment 143(1 के अंदर में। 143(1 के अंदर में कपल ऑफ अमेंडमेंट्स है, प्रैक्टिकली तीन। उसमें से पहला है डिसअलाउंस ऑफ एक्सपेंसेस और इंक्रीज इन इनकम। ये थ्योरी का फेवरेट क्वेश्चन है अब तक एग्जामिनर का, फाइनल लेवल पे इसको फेवरेट क्वेश्चन बनाया जाता है, इस पे थ्योरी आता ही आता है। तो मुझे लगता है 4 से 5 मार्क का थ्योरी क्वेश्चन इधर बन सकता है। एक और Amendment इसके अंदर में हुआ है, एक और Amendment इसके अंदर में हुआ है, disallowance of deduction under chapter 6A part C और, और 10 double A if return is filed after the due date. जितने लोगों ने ऑलरेडी अपना रेगुलर बैच लिया हुआ है, आपके मॉड्यूल नंबर 1 के पेज नंबर 4.4 पे ऑलरेडी Amendment रेड कलर से लिखा हुआ है, तो आपको देखने की जरूरत नहीं है। अपनी बुक में पेज नंबर 4.4 पे ये ऑलरेडी था, सिर्फ रिकॉल कर लो काफी है। यस, हमने ऑलरेडी अमेंडमेंट्स कवर किए हुए हैं सारे के सारे, राइट। सो अब तक क्या होता था जरा समझिएगा, अब तक के ये वर्ड नहीं था, ये है आपका दूसरा Amendment, ये हुआ पहला Amendment, ये है आपका दूसरा Amendment. अब तक ये होता था टेन डबल ए, वो एसईजेड वाला, एसईजेड वाला डिडक्शन आपको अगर क्लेम करना था तो रिटर्न टाइम पे भरना जरूरी था। एसईजेड वाला डिडक्शन अगर आपको क्लेम करना था तो रिटर्न टाइम पे भरना जरूरी था। रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया तो टेन डबल ए का एग्जम्पशन जो था ये आपको मिलता नहीं था।
एट द सेम टाइम अगर आप सेक्शन 80 की सीरीज पढ़ें तो वहां पे भी क्लियर कट लिखा हुआ है कि अगर आपको इनकम बेस्ड डिडक्शन लेने हैं, पार्ट सी 80 I A I B R I C I D, यानी 80 80 U sorry 80 H H to 80 R R B, 80 H H to 80 R R B, ये वाले डिडक्शन भी नहीं मिलेंगे अगर आपने रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया तो। बस उन्होंने वही लिख दिया चैप्टर 6 ए पार्ट सी। तो भैया अगर आप एक ऐसे असेसी हैं जो चैप्टर 6 ए पार्ट सी 80 आई ए टू 80 आई ई या इन टोटो 80 H H to 80 R R B में से कोई भी डिडक्शन आप क्लेम करते हैं लेकिन रिटर्न आपने टाइम पे फाइल नहीं किया है, तो ये भी क्या हो जाएगा बेटा, एड बैक हो जाएगा। ये भी क्या हो जाएगा बेटा, एड बैक हो जाएगा। सो वापस से देखिएगा, दो Amendment हम लोगों ने देखे। 143(1 समरी असेसमेंट होता है, रिटर्न फाइल करने के बाद समरी असेसमेंट मैंडेटरी है। जब समरी असेसमेंट होता है तो आपका जो सी ए एस एस होता है, कंप्यूटर एडेड स्क्रूटनी सॉफ्टवेयर होता है मालिक, ये कुछ एडजस्टमेंट किया करता था, arithmetical error, incorrect claim, disallowance of losses if return is filed after the due date, disallowance of expenses if mentioned in audit report and disallowance of exemption under section ten double A, ये किया करता था। इस साल से क्या हो गया, इस साल फाइनेंस एक्ट 2021 से क्या Amendment आए, दो Amendment आए 143(1 के अंदर में। पहला Amendment, एक्सपेंसेस के साथ साथ अगर इंक्रीज इन इनकम है जो ऑडिट रिपोर्ट में मेंशन्ड है और आपने रिटर्न में नहीं लिए, ये भी वो क्या करेगा, एड बैक करेगा। दूसरा, चैप्टर 6 ए पार्ट सी के अगर कोई डिडक्शन है जो आपने क्लेम नहीं किए हैं, जो क्या नहीं किए हैं, आपने क्लेम नहीं किए हैं, ये भी वो क्या करेगा, एड बैक कर देगा। या जो आपने क्लेम किए हैं, आपने क्लेम किए हैं, आपने क्लेम किए हैं लेकिन रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट चले गई है, तो वो भी वो क्या करेगा, एडजस्ट करेगा। वो भी क्या करेगा, एडजस्ट करेगा, आपकी इनकम को इंक्रीज करेगा। यस सर, अच्छा जी सर। अब समरी असेसमेंट को कंप्लीट करने का क्या कोई टाइम लिमिट था? जी हाँ, समरी असेसमेंट करने का टाइम लिमिट इस सेक्शन के अंदर में ही मेंशन था, वो हुआ करता था 12 months from the end of financial year, from the end of financial year in which ROI is furnished. यानी जब से आपने फर्निश्ड किया, जिस साल में आपने रिटर्न फर्निश किया उस साल के फाइनेंशियल ईयर एंड से 12 मंथ्स के अंदर में क्या किया जाता था, ये you know आपको इसका इंटीमेशन इशू कर दिया जाता था। समरी असेसमेंट के बाद इंटीमेशन इशू होता था। ये इंटीमेशन को इशू करने का टाइम लिमिट था 12 months from the end of the financial year in which return is filed. अब अगर आप देखें तो रिवाइज रिटर्न और बिलेटेड रिटर्न का टाइम लिमिट कम कर दिया गया है, रिड्यूस कर दिया गया है। अकॉर्डिंगली यहां का भी टाइम लिमिट रिड्यूस कर दिया, यानी यहां पहले जो 12 मंथ्स लिखा था इसको उठा करके ला लिया 9 मंथ्स, यानी time limit to issue intimation, time limit to issue intimation, ये क्या कर दिया मालिक, कम कर दिया, 12 मंथ से 9 मंथ्स पे लेके आ गए। तो मुझे लगता है तीन Amendment होने के कारण हो सकता है 141 पे एक क्वेश्चन तो आपको पूछ ही ले। यस, तो अगर मान लीजिए, मान लीजिए असेसमेंट ईयर 21-22, एग्जांपल समझिए, असेसमेंट ईयर 21-22 आरओआई सबमिट हुआ 25 ऑफ जुलाई 2021, इसका इंटीमेशन कब तक सेंड किया जा सकता है? इसका इंटीमेशन कब तक सेंड किया जा सकता है बताइए? असेसमेंट ईयर 21-22 की अगर मैं बात कर रहा हूं तो 9 मंथ्स दैट इज 31 दिसंबर 2022 किया जा सकता है, 31 दिसंबर 2022 किया जा सकता है। Yes, so 9 months from the end of financial year in which return is furnished, in which return is furnished. Check करिए मालिक, रिटर्न आपका अगर सबमिट हुआ है जुलाई 21, मतलब इसका फाइनेंशियल ईयर एंड क्या हुआ 31 मार्च 2022, 31 मार्च 2022 से कितना बेटा 9 मंथ्स दैट इज 31 दिसंबर 2022 तक के क्या किया जा सकता है, समरी असेसमेंट का इंटीमेशन इशू किया जा सकता है। हालांकि ये दोनों छोटे Amendment है, अगर 142 या 143 1 भी देखूं तो 143 1 के ऊपर आपको क्वेश्चन बन सकता है। तीन Amendment है, पहला यहाँ पे एक्सपेंसेस के साथ साथ इंक्रीज इन इनकम भी आ गया, यहाँ पे टेन डबल ए के साथ चैप्टर 6 से पार्ट सी भी वर्ड ऐड हो गया, यहाँ पे 12 मंथ्स का टाइम लिमिट था उसको रिड्यूस करके क्या कर दिया गया, 9 मंथ्स कर दिया गया है। यस, आओ मेरे बच्चे, तो दो Amendment हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया, 142.1, 143.1। अब हम नेक्स्ट Amendment पे जा रहे हैं 147 टू 152, 147 टू 152। ये Amendment ऑलरेडी हमने कवर कर रखा है, ये Amendment ऑलरेडी हमने कवर कर रखा है in our regular class. Page number आपको दिख जाएगा भाई साहब, पेज नंबर आपको दिख जाएगा 4.20 पे।
4.20 पे आपको क्या दिख जाएगा, ये Amendment दिख जाएगा। ये Amendment हमने ऑलरेडी कवर करके रखा हुआ है। और ये Amendment जो हुआ है साहब, ये बहुत तगड़ा Amendment हुआ है। मतलब आप मान के चल लो, आप मान के चल लो इस पे कंफर्म क्वेश्चन आएगा। वैसे भी इसके पहले एग्जामिनर का 147 एक फेवरेट सेक्शन हुआ करता था, इस बार भी, इस बार भी वो क्या कर सकता है, आपको इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ सकता है। इसके ऊपर क्या कर सकता है, आपको क्वेश्चन पूछ सकता है, राइट। 147 से लेके 152 तक का आपको पूरा पार्ट समझाने जा रहा हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा। आपको पूरा पार्ट समझाने जा रहा हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा। 147 section is income escaping assessment. इसी सेक्शन को एक और नाम से बोला जाता है रीअसेसमेंट। इसे दो नाम से बुलाया जाता है, सेक्शन 147 इनकम एस्केपिंग असेसमेंट और रीअसेसमेंट। इनकम एस्केपिंग असेसमेंट और रीअसेसमेंट। कुछ सवालों के जवाब मैं आपको फटाफट दे दूं। पहला, क्या फर्स्ट टाइम असेसमेंट पॉसिबल है इस सेक्शन के अंदर में? क्या इसके अंदर में फर्स्ट टाइम असेसमेंट पॉसिबल है? आंसर इज यस, इसके अंदर में फर्स्ट टाइम असेसमेंट पॉसिबल है, क्योंकि ऐसी इनकम जो इसके पहले किसी भी असेसमेंट से एस्केप हो चुकी है वो डायरेक्टली 147 में आ सकती है। सेकंड, क्या रीअसेसमेंट इसके अंदर में पॉसिबल है? आंसर इज यस. इसके पहले अगर असेसमेंट हुआ होगा लेट्स से 143 के अंदर में या फिर 144 के अंदर में या फिर 147 के अंदर में, तो क्या फिर से 147 में असेसमेंट पॉसिबल है? यस, 147 में फिर से असेसमेंट पॉसिबल है। Yes, so first time assessment इस सेक्शन में हो सकता है, रीअसेसमेंट इस सेक्शन के अंदर में हो सकता है, राइट। अब अगर आप एक सुप्रीम कोर्ट जजमेंट की माने, खैर अब आपको वो जजमेंट का नाम भी याद रखने की जरूरत नहीं, अगर आप सुप्रीम कोर्ट जजमेंट को माने तो इस सेक्शन को पढ़ने का एक तरीका था। अभी मैं जितनी भी बात कर रहा हूं, अब मैं ओल्ड बात कर रहा हूं। सबसे पहले ओल्ड प्रोविजन आपको बता दूं, क्योंकि ओल्ड प्रोविजन आपको जानना जरूरी है इस पर्टिकुलर लॉ को समझने के लिए। According to a Supreme Court judgment, सबसे पहले इस सेक्शन को पढ़ने का एक तरीका था। तरीका यह था 147, 148, 149, 150, 151, 152, ये पूरा पैच एक साथ पढ़ना पड़ता है। जब आप 147 का इनकम एस्केपिंग असेसमेंट पढ़ते हैं तो 147 से लेकर के 152 तक का पूरा पैच एक साथ पढ़ना पड़ता है। 147 टॉक्स अबाउट इनकम एस्केपिंग असेसमेंट, लेकिन इस इनकम एस्केपिंग असेसमेंट को करने के लिए आपको भेजना पड़ता था notice for income escaping assessment. इस नोटिस को भेजने का एक टाइम लिमिट था, 148 में लिखा था। हालांकि कुछ सिचुएशन में कोई टाइम लिमिट नहीं था, नोटिस भेजने का कोई टाइम लिमिट नहीं था। 151 के अंदर में इस चीज को करने के लिए आपको हायर अथॉरिटीज की अप्रूवल की जरूरत थी और 152 आपका मिसलेनियस प्रोविजन कहा जाता था। सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस अगर देखी जाए तो इस सेक्शन को सही पढ़ने का तरीका था सेक्शन 151, इसके बाद सेक्शन 149 और 150 एज द केस में भी, इसके बाद 148 और इसके बाद 147 और इसके बाद 152। इस पूरे असेसमेंट को पढ़ने का सही पैरामीटर था 151, 151 के बाद 149, 150, फिर 148, फिर 147, फिर 152। पहले इतना लिख दीजिए, ये ओल्ड लॉ है पर लिखना होगा, बराबर है साहब। अब नया क्या आया है, व्हाट इज न्यू? इस 147 को अगर देखें तो there was couple of case law, there were multiple case law for this particular section, क्योंकि इसके अंदर में there was a word which was creating a hue and cry and that word was reason to believe. 147 का असेसमेंट हम तब ओपन कर सकते थे when AO has a reason to believe that income has escaped assessment. और इस रीजन टू बिलीव वर्ड के ऊपर भयानक केस लॉस थे, दुनिया भर के केस लॉस थे। अगर आप कोई ओल्ड स्टूडेंट है जिसने ऑलरेडी पुराना लॉ पढ़ा है तो आपने देखा होगा 147 के अंदर में इतने सारे केसेस थे और जो प्रैक्टिस मैनुअल इंस्टीट्यूट निकालता था उसके अंदर में सबसे ज्यादा क्वेश्चन 147 के अंदर में आते थे। अब इन्होंने क्या किया, जैसे ही निर्मला सीतारमन जी आई उन्होंने बोला यार इसके ऊपर बहुत सारे पेंडिंग केसेस है और ये सेक्शन भयानक केस लॉ से भरा हुआ है, कोई जजमेंट कहीं और आ जा रहा है, कोई जजमेंट कहीं और जा रहा है, एक काम करो इस प्रोसेस को सिंप्लीफाई करो, इस प्रोसेस का टाइम लिमिट रिड्यूस करो, इस प्रोसेस का टाइम लिमिट भी रिड्यूस करो और इस प्रोसेस को सिंप्लीफाई करो। At the same time department एक और चीज देख रहा था कि इस सेक्शन का बहुत ज्यादा मिसयूज भी हो रहा है, इस सेक्शन का बहुत ज्यादा मिसयूज भी हो रहा है और इसीलिए इस सेक्शन के मिसयूज को बचाने के लिए और डिपार्टमेंट के ऊपर बहुत ज्यादा बोझ जो बढ़ रहा था इसको कम करने के लिए क्या किया गया, 147 को सिंप्लीफाई किया गया। और सिंप्लीफाई करते भी क्यों ना साहब, आगे चल के आगे चल के यही सेक्शन को ई असेसमेंट में जो लाना था तो इसको सिंप्लीफाई करने की और ज्यादा जरूरत थी। यस, तो इस सेक्शन को अब मैं कहूंगा बहुत ज्यादा सिंप्लीफाई कर दिया और जिस वर्ड के कारण इतने सारे केस लॉ थे वो जड़ ही खत्म कर दी, वो पूरी की पूरी जड़ ही खत्म कर दी। अब न्यू सेक्शंस क्या आ गए, अब उन्होंने बोला भैया हम इस सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को क्या कर रहे हैं, ओवर रूल कर रहे हैं और ओवर रूल करके हम न्यू प्रोसेस को लेकर के आ रहे हैं। इस न्यू प्रोसेस के तहत एक न्यू सेक्शन इंट्रोड्यूस किया मैं जानबूझ करके इस तरह से लिख रहा हूं, 147, 148A, 148, 149, 150, 151, 152। इस पूरी सीरीज में एक और नया सेक्शन ऐड कर दिया 148A। इस पूरी सीरीज में एक और सेक्शन ऐड कर दिया 148A, ताकि 147 वाले जो केसेस है ये बहुत सारे कम हो जाए और जो पुराने केसेस है जो इतने सालों से पेंडिंग चल रहे हैं, जिसके ऊपर बहुत सारे इश्यूज चल रहे हैं, इन सबको बाजू करो, नया प्रोसेस को इंप्लीमेंट करो 1/4/2021 से। सो 1/4/2021 से आपका न्यू प्रोसेस इंप्लीमेंट हो गया और वो इन सेक्शंस के अंदर में आया। यहां पे बाकी सब सेम है, सिर्फ और सिर्फ यहां पे एक शो कॉज नोटिस वाला क्लॉज ऐड हो गया है, बाकी सारे सेक्शन सेम, शो कॉज वाला पार्ट एक्स्ट्रा, तो शो कॉज वाला पार्ट आपका एक्स्ट्रा ऐड हो गया। Is that done? तो चलिए अब कुछ और बातें करते हैं, अब कुछ और बातें करते हैं। यानी न्यू प्रोसेस के अंदर में एक नया सेक्शन आ गया 148A। इसी के साथ साथ एक और बड़ा Amendment किया। आप सभी को पता है जब रेड होती थी, जब सर्च एंड सीजर होता था अंडर सेक्शन 132 या फिर 132A के अंदर में आपका रिक्विजिशन होता था, तो क्या होता था बेटा, आपके असेसमेंट होते थे, आपके असेसमेंट होते थे under section 153A assessment after search and seizure, और अगर कोई दूसरा व्यक्ति जो इन्वॉल्व है उसके लिए 153C होता था। 153A और 153C हुआ करता था, यानी रेड के बाद एक और असेसमेंट आ जाता था 153A और 153C। एज I said, उन्होंने इस प्रोसेस को ही सिंप्लीफाई करने के लिए 1/4/2021 से इन दोनों सेक्शन को गायब कर दिया और कहा सर्च होने के बाद आफ्टर सर्च एंड सीजर और requisition, after search and seizure और रिक्विजिशन, हम सीधा 147 के असेसमेंट को ही फॉलो करेंगे। मतलब उन्होंने दूसरा amendment search and seizure topic में लाया, 153A और 153C दोनों खत्म कर दिए। बोले जो सर्च के बाद के असेसमेंट होते हैं 153A में और 153C में, वो 1/4/2021 के बाद 147 के अंदर में आ जाएंगे, वो 1/4/2021 के बाद 147 से 152 के अंदर में आ जाएंगे। यानी इधर का Amendment दूसरा जगह रिफ्लेक्ट करेगा सर्च एंड सीजर के अंदर में। यानी अगर आपने 147 पढ़ लिया तो आप टेक्निकली दो चैप्टर पढ़ लेंगे, असेसमेंट भी और साथ साथ में सर्च एंड सीजर वाला क्लॉज भी, असेसमेंट भी और सर्च एंड सीजर वाला क्लॉज भी आप क्या कर लोगे, एक साथ पढ़ लोगे। Are you getting my point? तो चलिए यहां का Amendment यहां एक और जगह इंपैक्ट करेगा, यानी अब इस असेसमेंट को समझना और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, अब इस असेसमेंट को समझना और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। चलिए अब समझाइए कि ये वर्क कैसे करता है। इनकम एस्केपिंग असेसमेंट, यानी एओ के पास जब भी कोई इंफॉर्मेशन हो, एओ के पास जब भी कोई इंफॉर्मेशन हो that income has escaped assessment, तो वो क्या करता था, इनकम एस्केपिंग असेसमेंट करता था, या जो असेसमेंट इसने पहले करी है उस असेसमेंट को रीअसेस करता था, राइट। अगर मैं एओ की बात करूं तो एओ के पास पावर क्या थे, to assess the income escaping assessment which comes to his notice, यानी वो उन सारी इनकम को असेस करता था जो उसके ध्यान में आ गई, वो सारी इनकम को असेस करता था जो उसके ध्यान में आ गई, बराबर है। उसको पता चल गया, इंफॉर्मेशन के बेसिस पे पता चल गया कि भैया ये इनकम एस्केप हुई है असेसमेंट में, तो वो सारी इनकम को क्या कर लेता था, कवर कर लेता था। अगर आपको याद हो तो 147 के अंदर में एक और क्लॉज हुआ करता था, क्या वो इसके अलावा कोई और इनकम भी असेस कर सकता था? एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं, एक छोटा सा एग्जांपल देती है। मान लीजिए, मान लीजिए एक्स का असेसमेंट चल रहा था, एक्स का असेसमेंट करते वक्त एओ को याद आता है एक्स के साथ वाई का कोई ट्रांजैक्शन हुआ था, बराबर है। उसने वाई के असेसमेंट करते वक्त ये ट्रांजैक्शंस को ध्यान में देखा था। जब एक्स का असेसमेंट कर, कर रहा था तो उसको पता चला भैया पीजीबीपी का एक पार्ट मिस हो चुका है, पीजीबीपी का एक पार्ट मिस हो चुका है। तो वो क्या करता था, वो क्या करता था, वाई को नोटिस भेजता था, बोलता था कि भैया तेरे असेसमेंट में मेरे को ये चीज मिली है, तेरे असेसमेंट में मेरे को ये चीज मिली है, एक्स का अब जब ट्रांजैक्शन चेक कर रहा हूं तो मेरे को एक और ऐसी चीज मिली है जो मैंने देखा कि तेरे ट्रांजैक्शंस में नहीं था। जब मैं तेरा असेसमेंट कर रहा था तब मेरे को पता चला था कि ऐसा कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, अब जब मैं एक्स का असेसमेंट कर रहा हूं तो इसकी बुक्स बताती है कि वाई के साथ मैंने ऐसा कोई ट्रांजैक्शन किया है। क्या ये मैं 147 में कवर कर सकता था? यस, बिल्कुल कवर कर सकता था। For the same year, for the same year Y की कुछ इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज भी मिल जाती है, वाई की कुछ इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज भी मिल जाती है, क्या वो भी एओ कंसिडर कर सकता था? अगर आप 147 का एक्सप्लेनेशन देखें तो वो ये भी कर सकता था, असेस और reassess other income which comes to his notice during the assessment. यानी जिसके लिए नोटिस भेजा वो असेसमेंट तो वो डेफिनेटली 147 में कर सकता था। इनफैक्ट चेकिंग के दौरान कोई और इनकम भी ध्यान आ जाती तो क्या वो भी 147 में असेस कर सकता था? Answer is yes. क्या वो भी 147 में असेस कर सकता था? Answer is yes. मतलब जिसका उसने नोटिस भेजा उसका तो असेसमेंट हो ही सकता था, इनफैक्ट चेकिंग के दौरान कोई और इनकम भी ध्यान में आ गई तो ये भी 147 में ओपन हो सकती थी। यानी क्या मैं कह सकता हूं 147 में क्या क्या ओपन हो सकता था? जो इनकम इसके ध्यान में ऑलरेडी है, पता है इसको, वो प्लस चेक करते वक्त और कोई भी इनकम मिल गई तो वो भी 147 में वो क्या कर सकता था, ओपन कर सकता था, बराबर है। लेकिन अगर आप 147 की बेयर लैंग्वेज को पढ़े, income which is chargeable to tax लिखा हुआ है, income which is chargeable to tax लिखा हुआ है। अगर आप 147 के बेयर प्रोविजन को पढ़े तो यहां लिखा हुआ है income which is chargeable to tax, मतलब एग्जम्प्ट अगर है कोई इनकम तो उसका असेसमेंट 147 में नहीं हो सकता था। अगर कोई इनकम एग्जम्प्ट है तो उसका असेसमेंट 147 में नहीं हो सकता था। अगर कोई इनकम एग्जम्प्ट है तो उसका असेसमेंट 147 के अंदर में नहीं हो सकता था, बराबर है। क्योंकि 147 को जैसे ही कोई पढ़ना चालू करेगा वहां पे क्लियर कट लिखा था income which is chargeable to tax. अगर इनकम ही एग्जम्प्ट है तो फिर ये सवाल खड़ा ही नहीं होता, तब तो एक क्वेश्चन ही खड़ा नहीं होता। Are you getting my point? चलिए बहुत बढ़िया, अब बढ़ते हैं आगे, अब बढ़ते हैं आगे। 147 को करने से पहले आपको क्या जरूरत थी? अप्रूवल्स की जरूरत थी। अप्रूवल्स के बाद नोटिस भेजा जाता था। अप्रूवल्स 149 में लेते थे, सॉरी 150 में लेते थे, और ये चेक किया जाता था कि क्या नोटिस भेजा जा सकता है या नोटिस नहीं भेजा जा सकता। फिर नोटिस भेजा जाता था और नोटिस भेजने के बाद क्या हो जाता था, असेसमेंट शुरू हो जाता था। लेकिन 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 यहां पे कपल ऑफ सेक्शंस में एक साथ Amendment आया, कपल ऑफ सेक्शंस में एक साथ Amendment आया। सबसे पहले सबसे पहले अप्रूवल से रिलेटेड Amendment की बात करते हैं, अप्रूवल से रिलेटेड Amendment की बात करते हैं और at the same time time limit की बात करते हैं। सर सबसे पहले 147 करने के लिए आपको नोटिस अंडर सेक्शन 148 इंपॉर्टेंट है। 147 करने के लिए आपको नोटिस अंडर सेक्शन 148 इंपॉर्टेंट है और नोटिस भेजने का एक टाइम लिमिट है और वो टाइम लिमिट लिखा हुआ है अंडर सेक्शन 149 में। वापस से सुनिएगा, अगर आपको 147 का असेसमेंट करना है तो 148 की नोटिस मैंडेटरी है। 148 की नोटिस तभी भेजी जा सकती है जब ये विद इन टाइम हो। तो सबसे पहले बात करनी होगी टाइम लिमिट अंडर 149 और यहां पे फाइनेंस एक्ट 2021 का Amendment आया है। यहां पे फाइनेंस एक्ट 2021 का Amendment आया है। पहले ओल्ड लॉ समझ लें और फिर न्यू लॉ समझेंगे। पहले ओल्ड लॉ समझ लें और फिर न्यू लॉ समझेंगे। ओल्ड लॉ कहता था हम कब तक के इनकम री एस्केपिंग असेसमेंट का नोटिस भेज सकते हैं, हम कब तक के इनकम एस्केपिंग असेसमेंट का नोटिस भेज सकते हैं।
Generally 4 years from relevant assessment year. जिस ईयर का भी इनकम एस्केप हुआ है उस ईयर से, उस असेसमेंट ईयर से आप 4 साल तक के कोई भी नोटिस भेज सकते हो। For example, for example, for example मान लीजिए आपका प्रीवियस ईयर 1920 असेसमेंट ईयर 2021, इस पर्टिकुलर ईयर में कोई पीजीबीपी की इनकम थी जो असेस नहीं हो पाई और ईयर 22-23 में ये पता चल गया, ईयर 22-23 में एओ को ये पता चल गया कि भैया ऐसी कोई इनकम थी जो असेस नहीं हो पाई थी। क्या नोटिस भेजा जा सकता था? ओल्ड लॉ के हिसाब से assessment year, relevant assessment year end से 4 साल तक भेजा जा सकता था। That is 21-22, 22-23, 23-24, 24-25। 24-25 that is 31 March 2025 तक के डिपार्टमेंट कभी भी नोटिस भेज सकता था, डिपार्टमेंट कभी भी नोटिस भेज सकता था for the purpose of assessing the income for the previous year 1920 and 2021 assessment year. दूसरा पॉइंट ये कहता था, अगर एस्केप्ड इनकम, अगर एस्केप्ड इनकम एक्सीड कर जाए 1 लाख रुपीस से, अगर एस्केप्ड इनकम एक्सीड कर जाए 1 लाख रुपीस से, तो आप 6 इयर्स तक के जा सकते थे। मतलब इंस्टेड ऑफ 4 इयर्स आप 6 साल पुराने भी क्या कर सकते थे, असेसमेंट ओपन कर सकते थे। मतलब इसी केस में अगर इशू है 21, दैट इज 2021 असेसमेंट ईयर का, तो इंस्टेड ऑफ 2025 2027 तक के कभी भी नोटिस इशू किया जा सकता था for the purpose of assessing this year's income. अब इन्होंने क्या किया जरा समझिएगा, अब इन्होंने क्या किया जरा समझिएगा। इन्होंने सबसे पहले तो ये असेसमेंट करने के टाइम लिमिट को रिड्यूस कर दिया और ये जो 1 लाख की लिमिट थी इसको इंक्रीज कर दिया। अब इन्होंने बोला with effect from 1/4/2021, with effect from 1/4/2021, 3 years from the relevant assessment year. यानी ये जो 4 इयर्स का क्राइटेरिया था इसको 1 साल से और कम कर दिया, यानी अब इनकम एस्केपिंग असेसमेंट का नोटिस मैक्सिमम 3 साल तक के आ सकता है। यस, मैक्सिमम 3 साल तक के आ सकता है। तो सपोज आपका असेसमेंट ईयर हुआ 1920, मान लो आपका असेसमेंट ईयर हुआ 1920, इसका नोटिस आपको कब तक के आ सकता था, इसका नोटिस आपको कब तक के आ सकता था, 2021, 2021, 21 22, 22 23, 31 मार्च 2023 तक के मैक्सिमम इसका नोटिस आ सकता है। 31 मार्च 2023 तक के मैक्सिमम इसका क्या कर सकते थे, नोटिस आ सकता है। Further, further if, if income escaping assessment exceed 50 lakh then 10 assessment year. यानी नॉर्मल असेसमेंट करने का टाइम लिमिट तो इन्होंने रिड्यूस कर दिया, लेकिन अगर आपकी इनकम एस्केपिंग असेसमेंट 50 लाख रुपीस से ऊपर जा रही है, इनकम एस्केपिंग असेसमेंट 50 लाख रुपीस से ऊपर जा रही है, तो इंस्टेड ऑफ 3 इयर्स आप 10 इयर्स तक के कभी भी उस रेलेवेंट असेसमेंट ईयर, जिस ईयर की इनकम एस्केप हुई है, 10 इयर्स तक के आप कभी भी इसका असेसमेंट ओपन कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल असेसमेंट ईयर 1920 का अगर केस है, 1920 का अगर केस है, तो यहां से 10 इयर्स तक के कभी भी इस ईयर के लिए क्या निकल सकता है, 147 का नोटिस निकल सकता है। कभी भी इस ईयर के लिए क्या निकल सकता है, नोटिस निकल सकता है। So forget about the old time limit, focus on just new time limit. New time limit क्या है, 1/4/2021 से 147 को इशू करने का टाइम लिमिट क्या है बेटा, 3 इयर्स। इसको नोटिस इशू करने का टाइम लिमिट क्या है, जिस रेलेवेंट असेसमेंट ईयर की इनकम एस्केप हुई है उस रेलेवेंट असेसमेंट ईयर के एंड से 3 साल के अंदर में कभी भी उसका क्या किया जा सकता है, नोटिस इशू किया जा सकता है। 148 का नोटिस इशू किया जा सकता है। अगर income escaped assessment 50 lakh rupees से ऊपर जा रही है तो आप इंस्टेड ऑफ 3 इयर्स 10 इयर्स तक के कभी भी आगे बढ़ सकते हो। यह बात क्लियर है? तो चलिए सबसे पहले, सबसे पहले यही पॉइंट को ध्यान में रखते हैं। Page number 61, time limit for notice, section 149। Time limit for notice section 149। No notice under 148 shall be issued for the relevant assessment year if 3 years has elapsed from the end of relevant assessment year unless the case falls in clause B, unless the case falls in clause B. 3 years but not more than 10 years has elapsed from the relevant assessment year unless the AO in possession of books of account or other document which reveals that income chargeable to tax represented in the form of asset which has escaped the assessment amounts to or likely to amount to 50 lakh or more। यानी अगर आपकी escaped income 50 lakh or more है तो आप क्या कर सकते हो, आप क्या कर सकते हो बेटा, बोलो जल्दी से, आप 10 इयर्स तक के जा सकते हो। तो चलिए जल्दी से 149 की अगर मैं रिकॉलिंग करूं, 149 क्या बोलता है, 149 बोलता है time limit to Issue notice under section 148 generally 3 years from the relevant assessment year. If income escaped assessment is 50 lakh or more, then up to 10 assessment year from relevant assessment year. इसके कुछ एक्सेप्शन भी है, इसको कुछ और पॉइंट भी है, वो आगे डिस्कस करेंगे, अभी तो इतना ही समझ लीजिए। तो 1/4/2021 के बाद ये सेक्शन अमेंड हो चुका है, 1/4/2021 के बाद ये सेक्शन अमेंड हो चुका है और ये कहता है जनरली आप 3 years from the end of relevant assessment year notice issue कर सकते हो, और अगर इनकम एस्केपिंग असेसमेंट 50 लाख या उससे ज्यादा है, 50 लाख या उससे ज्यादा है तो आप 3 साल की जगह 10 साल भी जा सकते हो। ये केस 10 साल में कभी भी ओपन हो सकता है। यस, डन। नोटिस इशू करने के पहले, नोटिस इशू करने से पहले आपको किसकी जरूरत है? अप्रूवल्स की जरूरत है। नोटिस इशू करने से पहले आपको किसकी जरूरत है? अप्रूवल्स की जरूरत है। नोटिस इशू करने से पहले आपको किसकी जरूरत है? अप्रूवल्स की जरूरत है। अप्रूवल वर्ड कहां लिखा है? सेक्शन 150। सेक्शन 150 आपको अप्रूवल्स की बात करता है। सेक्शन 150 आपको किसकी बात करता है बेटा? अप्रूवल्स की बात करता है। सेक्शन 150 आपको किसकी बात करता है बेटा? अप्रूवल्स की बात करता है। ये कहता है, ये कहता है कि अगर जनरल मैटर है, जनरल मैटर है तो पीसीआईटी, पीडीआईटी, सीआईटी और डीआईटी किसी का भी अप्रूवल लगेगा। देखिए असेसमेंट कौन करेगा? एओ। असेसमेंट कौन करेगा? एओ। लेकिन कोई इस सेक्शन का मिसयूज ना कर ले, कोई इस सेक्शन का गलत इस्तेमाल ना कर ले, इसलिए उन्होंने कहा कि भैया इसका नोटिस का अप्रूवल कौन देगा? या तो principal commissioner, principal director, commissioner या डायरेक्टर, इन लोगों से अप्रूवल आना चाहिए अगर मैटर 3 इयर्स वाला होगा। 3 साल के जगह 10 साल बाद भी केस ओपन किया जा सकता है उस रेलेवेंट असेसमेंट ईयर का। यस, चेक लिखो।
डन है बेटा। 3 इयर्स के बाद अगर मैटर 10 साल का है, मतलब 3 साल से ज़्यादा पुराना केस ओपन करना है, तो PCIT, PDIT और where there is no PCIT और PDIT then CCIT और DGIT। अगर केस ओपन करने हैं तो इनके अप्रूवल लेने जरूरी है। डन है साहब। यानी 149 और हमने 151, सॉरी मैंने यहाँ पे सेक्शन लिखते वक्त गलती कर दी, यहाँ पे 151। तो 149 कहता है time limit for issue of notice generally 3 years. 3 years तक का अगर केस है तो आप अप्रूवल ले सकते हो PCIT, PDIT, CIT और DIT से। अगर 3 साल के ऊपर का आपको असेसमेंट ओपन करना है, 3 साल पुराने से ज़्यादा 10 साल तक के केस ओपन करना है, तो आपको CCIT या DGIT का अप्रूवल लग सकता है अगर PCIT, DIT available नहीं है तो। वेट अ मिनट, अप्रूवल वाला चीज तो आपको समझ में आ गया। जनरली नोटिस को इशू करने का एक टाइम लिमिट है, पर सेक्शन 150 कहता है there is no time limit for issue of notice under section 148 if the assessment is as per the direction of CIT appeals, ITAT, High Court, Supreme Court और CIT under the revisionary power. ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। जनरली 148 के नोटिस इशू करने को टाइम लिमिट है 3 इयर्स, या इनकम एस्केपिंग असेसमेंट 50 लाख से ऊपर होगी तो 3 इयर्स की जगह 10 इयर्स तक के आप भी आप कभी भी उस रिलेवेंट असेसमेंट ईयर में जिस इनकम, जिस ईयर की इनकम एस्केप हुई है उसका केस 10 साल में कभी भी ओपन किया जा सकता है। लेकिन कोई टाइम लिमिट नहीं होगा। क्या 10 साल के बाद भी हो सकता है? यस, बियॉन्ड 10 साल भी उस पर्टिकुलर ईयर से रिलेटेड नोटिस इशू हो सकती है जिस ईयर की इनकम एस्केप हुई होगी। कब? जब ऑर्डर इशू किया हो, किसने यह डायरेक्शन इशू किया हो? सीआईटी ने under the revision 263, 264, CIT appeal under section 250, ITAT under section 254, high court और सुप्रीम कोर्ट अंडर सेक्शन 260 ए और 262। यानी अगर कोर्ट के डायरेक्शन की वजह से आप इनकम एस्केप असेसमेंट कर रहे हैं, कोर्ट ने कहा कि इनका असेसमेंट कीजिए, कोर्ट ने कहा इनका असेसमेंट कीजिए, अब ये कितने साल हो गए इररेलेवेंट है, आप उनको नोटिस भेज करके उनकी असेसमेंट चालू कर सकते हैं। मान लीजिए सीआईटी अपील ने कहा कि भैया इस पर्टिकुलर ईयर, इस पर्टिकुलर व्यक्ति का इनकम आप क्या कीजिए, असेस कीजिए, तो ऐसे केसेस के अंदर में ये 3 इयर्स और 10 इयर्स का टाइम लिमिट सब तेल लगाने गया, नवरत्न तेल लगाने गया, इनमें कोई टाइम लिमिट नहीं है अगर ऑर्डर इनके तरफ से आया होगा for the purpose of assessment under 147। तो चलिए सम अप करते हैं। 149 के अंदर में टाइम लिमिट लिखा है 147 और 147 के असेसमेंट को कंप्लीट करने के लिए। क्या टाइम लिखा है? 1/4/2021 के बाद 3 साल तक उस पर्टिकुलर ईयर का केस कभी भी ओपन किया जा सकता है। नोटिस इशू करने का टाइम लिमिट लिखा है, 3 साल तक नोटिस कभी भी इशू कर सकते हैं। और अगर income escaping assessment 50 lakh rupees और मोर होगा तो 3 ईयर्स की जगह 10 ईयर्स तक के कभी भी आप असेसमेंट ओपन कर सकते हो, नोटिस इशू भेज सकते हो for opening the assessment, right. अच्छा, ये नोटिस पहले व्यक्ति समझ लीजिए अप्रूवल होगा तो नोटिस भेजा जाएगा, तो अप्रूवल किसकी लेना होगा? 3 इयर्स तक का मैटर होगा तो प्रिंसिपल कमिश्नर, प्रिंसिपल डायरेक्टर या commissioner director of income tax का आप अप्रूवल लेकर के दे सकते थे। लेकिन अगर 3 साल से ऊपर वाला मैटर है तो फिर प्रिंसिपल कमिश्नर, प्रिंसिपल डायरेक्टर ये दोनों भी अवेलेबल नहीं है तो सीसीआईटी, डीजीआईटी का अप्रूवल लगेगा। हालांकि नोटिस इशू करने का कोई टाइम लिमिट नहीं होगा। अगर हम ये assessment CIT, CIT appeal, ITAT, high court, supreme court के डायरेक्शन के बेसिस पे कर रहे होंगे तो हमें नोटिस इशू करने का कोई टाइम लिमिट नहीं है। नोटिस इशू करने का कोई टाइम लिमिट नहीं है। यस और नो? अच्छा जी सर, इधर आइए साहब।
Page number 59, who is specified authority as per section 151? Up to 3 years, principal commissioner, principal director. More than 3 years वाला केस है, मोर देन 3 इयर्स वाला केस है, principal chief commissioner, principal director, chief commissioner और डायरेक्टर जनरल। यस और नो? यस और नो? चलिए, अब क्या होता था, एक बार आपको पता चल गया दैट यस टाइम लिमिट हमारे हाथ में है, हम अब भी नोटिस इशू कर सकते हैं, और आपने जाके अप्रूवल भी ले ली, टाइम लिमिट के अंदर भी हो, अप्रूवल भी ले ली। अब आप बोलोगे मैं असेसमेंट करूंगा, नोटिस भेजूंगा, मैं 148 का नोटिस भेजूंगा। पहले ऐसा चलता था, अब ऐसा नहीं चलता। आपके पास टाइम लिमिट भी है, आपने अप्रूवल भी ले ली, अब आप बोलोगे मैं 148 में नोटिस भेजूंगा। पहले ऐसा चलता था, अब ऐसा नहीं चलता। अब 148 के नोटिस को इशू करने के लिए एक और प्री कंडीशन है, और वो प्री कंडीशन है सेक्शन 148A। वो प्री कंडीशन है सेक्शन 148A। ये बिल्कुल नया, ताजा तरीन, जबरदस्त, मैंने मेरे पूरे क्वेश्चनेयर के अंदर में इसके क्वेश्चंस को अमेंड करके डाला है, जरूर पढ़ना। अब 148A क्या कह रहा है, सिंपल शब्दों में सेक्शन 148A क्या कह रहा है? Show cause notice before issue of notice under section 148. Show cause notice before issue of notice under 148A. ध्यान से सुनिएगा, show cause notice before issue of notice under 148. ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना भाई साहब, ध्यान से सुनना। In all cases you required to follow 148A, but in three cases no need to follow the process of 148A, directly proceed to 148. Generally जितने भी इनकम एस्केपिंग असेसमेंट होंगे उनमें 148A अब मैंडेटरी हो गया, लेकिन 148A में तीन एक्सेप्शन भी है। 148A में मेरे भाई तीन एक्सेप्शन भी है। तीन केसेस के अंदर में 148A का नोटिस का जरूरत नहीं है, सीधा 148 ठोको, सीधा 148 ठोको। सर कौन से केसेस है? पहला, Search under section 132 on और आफ्टर 1/4/2021। अगर किसी के घर पे सर्च हुई होगी, किसी के घर पे रेड हुई होगी, तब क्या शो कॉज नोटिस इशू करना? रेड हुई है तो डेफिनेटली उसके घर पे कुछ ना कुछ मिला ही होगा। डायरेक्ट 148 में असेसमेंट होको, फिर शो कॉज नोटिस वो कॉज नोटिस के नाटक नहीं चाहिए। दूसरा, दूसरा where assets, money, bullion in respect of other person belongs to assessee. किसी दूसरे व्यक्ति के यहां रेड हुई थी, उसके यहां जो मनी बुलियन ज्वेलरी मिल रहा है, एओ को पता चल जाता है कि ये आपको बिलोंग करता है, ये आपको बिलोंग करता है, भले ही मिला उसके यहां है लेकिन ये आपको बिलोंग करता है। 148 ए का क्राइटेरिया गायब। Where asset bullion, asset money bullion jewellery in respect of other person belongs to assessee. Third, where document, account, information seized in search or requisition in case of other person belong to assessee. जब किसी और के यहां रेड पड़ी, वहां पे कोई अकाउंट्स मिले, डॉक्यूमेंट्स मिले, इंफॉर्मेशन मिली और एओ को पता चल जाता है कि ये आपको बिलोंग करती है, ये तो आपकी है, पड़ी उसके यहां थी, 148 ए नहीं लगेगा। यानी सीधे शब्दों में बोलूं, ये तीन इतना पढ़ने के बाद अगर मैटर सर्च एंड सीजर का है आपका या किसी और का, पर एओ को ये पूरा यकीन है कि आपको बिलोंग करता है, तो 148 ए का प्रोसेस गायब हो जाएगा।
तो तीन केसेस में नया जो प्रोसेस आया है 148 ए का वो फॉलो नहीं करना है। तीन केसेस में नया प्रोसेस 148 का जो आया है वो 148 ए का जो आया है फॉलो नहीं करना है। तीन केसेस में 148 ए का प्रोसेस फॉलो नहीं करना है। पहला, जब आपके घर पे, आपके घर पे क्या हुआ है सर, सर्च हुआ था और, और रिक्विजिशन हुआ था आपके डॉक्यूमेंट्स एंड अदर चीजों का 132 ए में, तो आपके ऊपर सर्च या रिक्विजिशन हुआ था, 148 ए का फॉलो प्रोसेस नहीं होगा। किसी और के ऊपर सर्च या रिक्विजिशन हुआ था, उसके यहां जो money, bullion, jewellery, valuable things मिले थे, एओ को पता ही है आपको बिलोंग करते हैं। किसी और के यहां सर्च सीजर हुआ था, उसके यहां के कोई डॉक्यूमेंट मिले जो एओ को पता है कि ये आपके यहां के है, तो ये 148 ए का प्रोसेस फॉलो नहीं करेगा, ये 148 ए का प्रोसेस फॉलो नहीं करेगा। बाकी हर केसेस में 148 ए का प्रोसेस फॉलो करना मैंडेटरी है before issuing notice under section 148। 148 के नोटिस को इशू करने से पहले 148 ए का प्रोसेस फॉलो करना मैंडेटरी है, except in three cases, except in three cases. ये तीन केसेस को छोड़ दिए तो हर एक को क्या करना पड़ेगा, 148 ए का प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। आइए इसको भी समझते हैं। 148 ए, 148 ए का प्रोसेस क्या है जरा समझते हैं। Conducting inquiry, providing opportunity before issue of notice, page number 58। पहले क्या होता था, इनकम एस्केपिंग असेसमेंट का मालिक जो नोटिस होता था ना उसको धड़ल्ले से दे दिया जाता था, एओ अपने पावर्स को भरपूर इस्तेमाल करता था। लेकिन यही बात तो रोकनी थी, यही बात तो समझनी थी कि उन्होंने इसको अब बंद कर दिया। उन्होंने बोला हम पहले इंक्वायरी दिखाएंगे, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देंगे और उसके बाद किसी का भी पोल्ड असेसमेंट खोलेंगे। यानी टेक्निकली यहां पे डिपार्टमेंट ने ना खुद की बैंड बजवाई है। पहले कोई भी केस दनादन ओपन कर लिए जाते थे, लेकिन यहां निर्मला सीतारमन जी ने बोला भैया टैक्स पेयर को हरेस करना बंद करो, पहले उसको शो कॉज नोटिस इशू करो, देखो उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन लो और उसके बाद ही 147 ओपन करना। यानी पहले जो 147 बहुत ज्यादा क्रूअल हुआ करता था उसको थोड़ा सा ईज किया गया है। 148 ए जो नया प्रोसेस आया है क्या कहता है साहब, जो नया प्रोसेस आया है क्या कहता है ये चेक करते हैं। चेक करो बेटा पहले। अगर आप देखो तो ये नया प्रोसेस क्या कहता है, नया प्रोसेस कहता है AO has to follow, has to follow लिखा है, ऑप्शन नहीं दिया साहब आपको। AO has to follow the following step here under before issuing notice under 148। मतलब apart from approval, apart from time limit, अब 148A भी देखना होगा, 148A भी देखना होगा 148 की नोटिस इशू करने से पहले। पहला, conduct an inquiry if required with prior approval of specified authority. Specified authority CCIT, PDIT, PD GIT, वो जो अथॉरिटी हमने 151 के अंदर में देखा। With respect to information which suggest income chargeable to tax has escaped assessment. सबसे पहले इंक्वायरी करो क्या सच में income chargeable to tax has escaped assessment और नॉट। सबसे पहले क्या करो, इंक्वायरी कंडक्ट करो। आपने एक बार इंक्वायरी कंडक्ट कर ली, इंक्वायरी कंडक्ट करने के बाद आपको पता चल गया यस भाई साहब there is an income escaping assessment. अब क्या करना, provide an opportunity of being heard to assessee. Technically यहां पे आपको शो कॉज नोटिस इशू करना है। क्या इशू करना है, शो कॉज नोटिस इशू करना है। With prior approval of specified authority by serving upon him a notice of show cause within such time as may be prescribed in the notice, being 7 days to 30 days from the date on which such notice is issued. हाँ जी, such notice is issued. क्या कह रहे हैं वो भाई साहब, क्या कह रहे हैं वो, जरा ध्यान से सुनिएगा। वो कह रहे हैं कि भैया आपको क्या दिया जाएगा, नोटिस दिया जाएगा। Serving upon him to notice show cause. ये आपको शो कॉज करने का टाइम लिमिट भी क्या लिखा है जरा देखिए, minimum 7 days maximum 30 days. Minimum 7 days maximum 30 days आपको टाइम लिमिट लिखा है। Being 7 days to 30 days from the date on which such notice is issued और such time as may be extended by him on the basis of an application in this behalf as to why notice under 148 should not be issued on the basis of information which suggests that income as chargeable to tax has escaped assessment in this case for the relevant assessment year and result of inquiry conducted if any as per clause A. उसको शो कॉज नोटिस भेज करके पूछते थे कि बताइए आपको 148 का नोटिस इशू क्यों ना किया जाए, बताइए आपकी जो इनकम एस्केप हुई है इसमें आपको नोटिस इशू क्यों ना किया जाए। इसके बाद वो मिनिमम 7 दिन और मैक्सिमम 30 दिन क्या करते थे, वेट करते थे। वो मिनिमम 7 दिन और मैक्सिमम 30 दिन क्या करेंगे, वेट करेंगे। Furnished if any in response to the show cause notice in clause B. जो शो कॉज नोटिस इशू हुआ है इसके रिस्पॉन्स के लिए वो वेट करेंगे। Decide on the basis of material available on record including reply of assessee whether or not it is a fit case to issue notice under 148 by passing an order with prior approval of specified authority within 1 month from the end of the month in which reply is received, or where no such reply is furnished within 1 month from the end of the month in which time limit or extended time allowed to furnish expire. जैसे ही आपने उसको मिनिमम 7 दिन या 30 दिन का आपने क्या दिया, उसको शो कॉज नोटिस इशू किया, शो कॉज नोटिस इशू किया, रिप्लाई का वेट करोगे, रिप्लाई आया नहीं आया दो बातें होंगी, रिप्लाई आया नहीं आया दो बातें होंगी। अगर उसको रिप्लाई आया तो एक महीने के अंदर में आप डिसाइड करोगे आप उसका असेसमेंट 148 के अंदर में कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, within 1 month from the end of the month in which reply is received.
1 month from the end of the month in which reply is received. और, और मान लो सामने वाले ने रिप्लाई नहीं किया, तो जब टाइम लिमिट एक्सपायर होता है वहां से एक मंथ के अंदर में, वहां से एक मंथ के अंदर में आप डिसाइड करके बताओगे कि भैया क्या हम नोटिस इशू करने वाले हैं या नोटिस इशू नहीं करने वाले। तो चलिए फटाफट 148 को फिर से पढ़ते हैं, 148A को फिर से पढ़ते हैं। 148A, 148A क्या कह रहा है भैया? अब अगर 148 का नोटिस इशू करना है, सबसे पहले आपको अप्रूवल लेने पड़ेंगे, अप्रूवल लेकर के इंक्वायरी करनी पड़ेगी, इंक्वायरी करने के बाद उसको शो कॉज नोटिस इशू करना, शो कॉज नोटिस में उसको रिप्लाई करने के लिए मिनिमम 7 डेज मैक्सिमम 30 डेज देना, मिनिमम 7 डेज मैक्सिमम 30 डेज देना उसको रिप्लाई करने के लिए। जैसी आपने उसका रिप्लाई आया, जैसी भाई साहब उसका रिप्लाई आया या नहीं आया, दो बातें होंगी। अगर रिप्लाई आया तो वहां से जिस मंथ में रिप्लाई आया उस मंथ के एंड से एक महीने के अंदर में आपको डिसाइड करना है कि आप 148 का नोटिस भेज रहे हो क्या। रिप्लाई नहीं आया, जैसी टाइम लिमिट एक्सपायर हुआ वहां से एक महीने के अंदर में आप डिसाइड करेंगे आप यू नो 148 का नोटिस इशू कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। नॉन एप्लीकेबिलिटी ऑफ 148, जैसा कि मैंने कहा ये प्रोसेस शो कॉज नोटिस देने का प्रोसेस फॉलो नहीं करना है। कब? तीन केसेस में, where search is initiated under 132 और, और assets are requisition under 132A और where AO is satisfied that jewellery और other valuable thing seized in case of search of any other person belongs to assessee. Search किसी के और के यहां हुई है लेकिन एओ ये सेटिस्फाइड है कि ये आपको बिलोंग करती है, 148 ए का नोटिस नहीं आएगा, शो कॉज नोटिस नहीं आएगा। Where AO is satisfied that any books of accounts and documents seized in search और requisition in case of any other person relates to assessee. किसी और के यहां जो मिली हुई बुक्स ऑफ अकाउंट्स और डॉक्यूमेंट है, एओ को ये पता चल जाता है भाई साहब ये तो आपका है, भाई साहब ये तो आपका है, बस खत्म, आपको 148 ए का प्रोसेस फॉलो नहीं होगा, एओ डायरेक्टली 148 करेगा। In other words, in case of A, B, C mentioned above, the AO need not to conduct inquiry and provide opportunity of being heard under 148A before issuing notice under 148. मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? पहले ऐसा कुछ नहीं था शो कॉज नोटिस इशू करने का पार्ट, अब है। अब तक हमने कितने सेक्शन पढ़े? अब तक हमने पढ़ा बेटा सेक्शन 149, नोटिस इशू करने का टाइम लिमिट कितना है? चलो बच्चों बताओ, इधर 3 इयर्स और 10 इयर्स। ये अब आपका नया नोटिस इशू करने का टाइम लिमिट है। जिस ईयर का भी इनकम एस्केप हुआ है वहां से 3 साल या 10 साल तक कभी भी आपका केस ओपन किया जा सकता है। 150, there is no time limit, infinity, there is no time limit, आपका केस कभी भी ओपन किया जा सकता है, आपके लिए नोटिस कभी भी दी जा सकती है। 151, आपको क्या लेने पड़ेंगे बेटा? अप्रूवल्स लेने पड़ेंगे ऐसा असेसमेंट करने से पहले, ऐसा कोई भी असेसमेंट करने से पहले आपको अप्रूवल लेने पड़ेंगे। यस, इसके बाद हमने पढ़ा 148A, आपको शो कॉज नोटिस इशू करना है। हालांकि इसके कितने एक्सेप्शन है? तीन। तीन एक्सेप्शन में आपको 148A का प्रोसेस फॉलो नहीं करना, बाकी हर केस में आपको 148A का प्रोसेस क्या करना है मालिक, फॉलो करना है। आपको 148A का प्रोसेस क्या करना है, फॉलो करना है। यस, अब क्या होगा बेटा, नोटिस इशू होगी 148 की। अब यहां से चलते हैं 148। एक बार आपने अप्रूवल ले ली, you are within time limit, 148A का प्रोसेस फॉलो करना नहीं करना, whatever case you are coming. अब इसके बाद आप 148 का नोटिस भेजोगे। ये 148 का नोटिस एग्जैक्टली हमें करवाता क्या है भाई साहब, ये तो जानना जरूरी है ना कि ये 148 का जो नोटिस है ये हमसे करवाता क्या है। भाई जी ये जो 148 का नोटिस है ये आपसे रिटर्न भरवाता है, ये आपसे रिटर्न भरवाता है। ये वो बोलता है देख मेरे को तो समझ में आ गया तेरा इनकम एस्केपिंग असेसमेंट क्या है, मेरे को तो समझ में आ गया तेरा इनकम कहाँ एस्केप हुआ है, मैं तेरे को अपॉर्चुनिटी दे रहा हूं कि भैया तू रिटर्न भर, और रिटर्न भर के रिटर्न कौन से साल का भरवाया जाता है, उस साल का जिस साल की इनकम एस्केप हुई है। रिटर्न किस साल का भरवाया जाता है, उस साल का जिस साल की इनकम एस्केप हुई है, आपसे रिटर्न भरवाया जाता है। और इस रिटर्न के बाद, इस रिटर्न के बाद आपका असेसमेंट किया जाता है। इस रिटर्न के बाद आपका क्या किया जाता है, असेसमेंट किया जाता है। आइए पढ़ते हैं। Issue of notice where income has escaped assessment. Before making assessment, यानी असेसमेंट करने से पहले या रीअसेसमेंट करने से पहले या रिकंप्यूटेशन करने से पहले, the AO has to serve, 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 ये नोटिस सर्व करना पड़ता है। 148 में कभी भी इशू वर्ड पे फोकस ही नहीं था, हमेशा सर्व वर्ड पे फोकस था। The assessment, the assessing officer has to serve on assessee a notice requiring him to furnish within such period as may be prescribed in such notice a return of his income or income of any other person in respect of which he is assessable during the previous year corresponding to the relevant year in the prescribed form and verified in the prescribed manner, setting forth such particular as may be prescribed. The provision of this act shall so far may apply according to if such return where a return required to be furnished under 139. ये रिटर्न जो आप सबमिट करेंगे, ये रिटर्न जो आप सबमिट करेंगे, इसे अज्यूम किया जाएगा return filed under 139। AO has to conduct an inquiry, provide opportunity of being heard to the assessee and conduct consider the reply of the assessee as per laid down in 148A to decide whether or not it is case fit for 148. If it is a fit case for issue under 148, then copy of the order deciding so should be accompanied by a notice of 148. However, this does not apply in case of search or requisition under 132A.
Condition, notice can be issued only when there is information with AO which suggests that income chargeable to tax has escaped assessment and prior approval of specified authority is taken. हम नोटिस तभी इशू कर सकते हैं जब एओ के पास पक्की इंफॉर्मेशन है that income has escaped assessment और, और, और ही हैज that evidence कि भैया income has escaped assessment and, and prior approval of specified authority is taken. Specified authority हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। स्पेसिफाइड अथॉरिटी का मतलब सेक्शन 151 के अंदर में देखा है। यस, अब आप ये पूछेंगे सर कैसे पता चलेगा that income has escaped assessment, AO कब कॉन्फिडेंट हो जाएगा that income has escaped assessment? साहब यही तो वो पॉइंट था जिसके कारण सबसे ज्यादा इशू थे। यहां पहले वर्ड लिखा था if AO has a reason to believe, ये वर्ड को ही कट कर दिया। अब उन्होंने बोला ये पार्ट इंपॉर्टेंट है, ये पार्ट इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। For the purpose of this section 148 के लिए कैसे पता चलेगा that income has escaped assessment? कैसे पता चलेगा इनकम हैज एस्केप्ड असेसमेंट? कैसे पता चलेगा income has escaped assessment? For the purpose of this section and section 148, the information with AO which suggest that income chargeable to tax as assessment means, means any information flagged, flagged by the risk management strategy formulated by board. अगर कोई भी इंफॉर्मेशन जो रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी क्या कर देता है, फ्लैग कर देता है। देखिए आज जो डिपार्टमेंट है ना, डिपार्टमेंट के पीछे एक रिस्क मैनेजमेंट टीम होता है, एक रिस्क मैनेजमेंट टीम होता है, राइट। वो इंफॉर्मेशन को वेरीफाई करता है और अगर वो किसी इंफॉर्मेशन को वेरीफाई करके फ्लैग कर देता है, ये फ्लैग क्या होता है, ये क्या होता है, जो सी ए एस एस है, कंप्यूटर एडेड स्क्रूटनी सॉफ्टवेयर है, इसमें कुछ असेसी की जो इंफॉर्मेशन होती है उस असेसी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन पे क्या कर दिया जाता है, फ्लैग कर दिया जाता है। अगर किसी भी एओ के जुरिस्डिक्शन में कोई असेसी आ रहा है जिसके ऊपर ऑलरेडी रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी जो बोर्ड ने फॉर्मुलेट कर दिया उस पर फ्लैग आ गया है, तो ये मान लिया जाएगा that income has escaped assessment, काम खत्म। यानी इन्होंने एक बहुत लॉन्ग हेल्ड इशू ही खत्म कर दिया। रीजन टू बिलीव है या नहीं है, कब मानेंगे रीजन टू बिलीव है, ये सब इशू अब खत्म हो गए, सब इशू खत्म कर दिए। अब उन्होंने बस एक सिंपल सी बात बोली, अगर रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी ने बोल दिया that income has, there is a flag that income has escaped assessment, बस इस फ्लैग के बेसिस पे आप मान लेना इनकम हैज एस्केप्ड असेसमेंट, बाकी प्रोसेस के लिए निकल जाना। Any final objection raised by Controller Auditor General of India to effect that assessment in case of assessee for the relevant assessment year has not made in accordance with the provision of the Act. कई असेसीज के केस में सीएजी ऑडिट होता है। अगर सीएजी ये बोल दे कि भैया इस केस में जो असेसमेंट हुई है यार ये रिलेवेंट असेसमेंट ईयर के लिए यू नो आपका असेसमेंट प्रॉपर नहीं हुआ है, बस उस केस में 147 ओपन हो सकता है। तो 147 के लिए क्या होना चाहिए, income must have escaped assessment. कैसे पता करेंगे कि income has escaped assessment? Situation 1, कैसे पता करेंगे कि इनकम हैज एस्केप्ड असेसमेंट? सिचुएशन 1, कोई इंफॉर्मेशन फ्लैग कर दी गई है, किसके द्वारा? रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी बोर्ड के द्वारा। अगर कोई इंफॉर्मेशन को फ्लैग कर दिया, एओ बोल देगा इनकम हैज एस्केप्ड असेसमेंट। दूसरा, controller auditor general of India की तरफ से आपको लव लेटर आ गया कि भैया इस पर्टिकुलर ईयर के असेसमेंट प्रॉपर नहीं हुए हैं, बस एओ 147 क्या कर देगा? ओपन कर देगा। तो भैया इसको शॉर्ट में अगर लिखना चाहते हो तो एक जबरदस्त चीज बना के देता हूं, ध्यान से सुनना। कब मान लेंगे इनकम एस्केप्ड असेसमेंट? कब मान लेंगे income escaped assessment? This is written section 148 explanation 1। This is written in section 148 explanation 1। Income escaped assessment means any information flagged by risk management strategy of the board, here board mean CBDT, or objection raised by CAG that assessment has not been made as per the act. तो हम किसी भी इंफॉर्मेशन को इनकम एस्केपिंग असेसमेंट मान लेंगे अगर, अगर ये फ्लैग्ड है या सीएजी ने ऑब्जेक्शन रेज किए है।
डन हो गया सर। यानी अगर इन दोनों में से एक भी सिचुएशन है, इन दोनों में से एक भी सिचुएशन है, आपका 148 का नोटिस इशू किया जा सकता है, सब्जेक्ट टू 148A, 149, 150, 151, 152 एटसेट्रा। खत्म। तीन केसेस में explanation 2 to section 148, it will be deemed that income has escaped assessment. Income escaping assessment का डेफिनेशन क्लियर है। Explanation 1 to section 148। Explanation 2 to section 148 कहता है कुछ केसेस में हम डीम कर रहे हैं, डीम कर रहे हैं that income has escaped assessment, that income has escaped assessment. कौन से तीन केसेस? वही वही अ सर्च अंडर 132 और requisition under section 132A in case of assessee. अगर असेसी के यहां सर्च हुई है, अगर असेसी पे रिक्विजिशन है 132A का, बस आप मान लो इनकम एस्केप हुई है, क्योंकि सर्च तभी कंडक्ट होगा जब डिपार्टमेंट के पास इंफॉर्मेशन है दैट समथिंग इज हिडन। तो लॉ कहता है हम ये मान के चल रहे हैं, हम ये मान के चल रहे हैं इस केस में इनकम एस्केप हुआ होगा। या दूसरा वही जो अभी हमने कहा था, सर्च और requisition in case of other person where AO is satisfied that money, bullion or valuable belongs to assessee. दूसरा केस, जब मिला किसी और के अंदर में लेकिन एओ ये सेटिस्फाइड है, ये आपको बिलोंग करता है, तो हम मान लेंगे that there is income escaped assessment by you. जाहिर सी बात है, जब एओ सेटिस्फाइड है कि मिला किसी और में है लेकिन ये आपका है, मतलब आपने शो नहीं किया, आपने शो नहीं किया, मतलब इनकम एस्केप्ड असेसमेंट है ही। तीसरा, तीसरा, in case of search and requisition in case of other person where AO is satisfied that accounts document information belongs to assessee. वही तीसरा पार्ट, वही तीनों पार्ट है। इन तीनों पार्ट के लिए 148 ए का, का कंप्लायंस भी नहीं है और इन तीनों केसेस में डीम किया जाता है that income has escaped assessment. तो जनरल रूल हम तभी मानेंगे इनकम एस्केप हुई है जब कोई इंफॉर्मेशन फ्लैग की गई हो या सीएजी ने ऑब्जेक्शन रेज किया हो, लेकिन इन तीन केसेस में हम मान के चलते हैं that income has escaped assessment. इन तीन केसेस में हम मान के चलते हैं इनकम हैज एस्केप्ड असेसमेंट, काम खत्म। ये डन हुआ प्रभु, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा जी, अच्छा जी। Cases where, page number 60, cases where AO shall deem to have information, where search or requisition is made in case of assessee, survey is conducted in case of assessee, AO is satisfied that money, bullion, jewelry seized or requisition in case of other person belongs to assessee, or AO is satisfied that any books of accounts, document seized or requisition pertain to assessee. इस केस में मान लिया जाएगा इनकम हैज एस्केप्ड असेसमेंट। बराबर है मालिक? यानी 148 में या तो आपके पास इनकम एस्केपिंग असेसमेंट होगा, फ्लैग्ड हुआ होगा या सीएजी का आया होगा, या डीम्ड इनकम एस्केप्ड हुआ होगा, तो आप क्या सेंड कर दोगे मालिक? नोटिस सेंड कर दोगे। नोटिस भेज के आप उसको बोलोगे चल बेटा रिटर्न भर, और जैसे ही वो रिटर्न भरेगा, इस, ये रिटर्न माना जाएगा 139 के अंदर में, और अब आप उसका 147 में असेसमेंट ओपन कर दोगे। अब आप उसका 147 में क्या कर दोगे? असेसमेंट ओपन कर दोगे। यानी आपने टाइम लिमिट देख ली, इसके बाद अप्रूवल ले लिए। अप्रूवल लेने के बाद 148 में शो कॉज नोटिस भेजा, तीन केसेस में शो कॉज नोटिस भेजने की जरूरत नहीं। इसके बाद आपने 148 में नोटिस भेजा, अगर आप ये फिट हो गया, आपको 148 के शो कॉज नोटिस के बाद ये पता चल गया yes this is a case fit for 148, तो आप उसको नोटिस इशू कर दोगे। और इसके बाद अब आप 147 में उसका असेसमेंट करोगे। 147 में असेसमेंट करना मतलब क्या, आप उसका इनकम जो होगा ये कंप्यूट करोगे या उसका इनकम को क्या करोगे, रिकम्प्यूट करोगे। आप उसकी इनकम को कंप्यूट करोगे या रिकम्प्यूट करोगे और टैक्स पेबल निकालोगे। आप उसकी इनकम को कंप्यूट या रिकम्प्यूट करोगे और टैक्स पेबल निकालोगे। आइए जरा भाई साहब, आइए जरा इधर देखिए, लेट अस रिकैप में आपको ये सारी चीजें मिल जाएगी। Explanation 1, explanation 2, page number 62 पे, where AO suggest that income has escaped assessment. पहला, जब कोई भी इंफॉर्मेशन फ्लैग की हो। दूसरा, सीएजी ने फाइनल ऑब्जेक्शन रेज किया हो। तीन केसेस में डीम्ड है कि इंफॉर्मेशन एस्केप्ड हुई है। बोलो भैया, सर्च एंड सीजर या डॉक्यूमेंट असेट्स वैल्यू किसी और को बिलोंग करते हैं लेकिन एओ सेटिस्फाइड है कि आपको बिलोंग करते हैं। यस, 147 पे आइए। 147 income escaping assessment, page number 57. With view to completely reform the system of assessment, reassessment, recomputation, income escaping assessment and reassessment, the Finance Act 21 has substituted the existing 147 to 149 with new 147, 148, 148A and 149. Due to the advancement of technology, department is now collecting all relevant information related to the transaction from 185BA, that is statement of financial reporting or reportable account. Similarly, information is also received from other law enforcement agencies. This information is shared with taxpayer through AIS, that is Annual Information System. अभी के रिटर्न में आप सभी ने देखा होगा। Department uses the information to verify the information declared by the taxpayer in the return and to detect non-filer or those who have not disclosed the correct amount of income. Therefore, assessment or reassessment or recomputation to a large extent is now information driven. It is expected that new system would result in less litigation and would provide ease of doing business to the taxpayer, and there is a reduction in time limit by which a notice for assessment or reassessment or recomputation can be issued. Income escaping assessment, ये तो आपको सिर्फ बताया गया है कि अब नया सिस्टम कुछ आया है। यहाँ पे any income chargeable to tax, मतलब एग्जम्प्ट इनकम का 147 पॉसिबल नहीं है। Any income chargeable to tax in case of assessee which has escaped assessment, कैसे पता चलेगा हैज एस्केप्ड असेसमेंट? या तो कोई फ्लैग हुआ होगा इंफॉर्मेशन, या सीएजी के ऑडिट ऑब्जेक्शन आए होंगे, या तीन डीम्ड इनकम एस्केपिंग असेसमेंट वाले पार्ट।
For any assessment year the AO may subject to the provision of 148 to 153, यानी जब तक 148 से 153 सेटिस्फाइड नहीं हो जाएगा तब तक ये 147 पॉसिबल नहीं। असेस और रीअसेस दोनों वर्ड लिखा है, असेस और रीअसेस। आप फर्स्ट टाइम असेसमेंट कर रहे हैं तो भी 147 पॉसिबल है, इसके पहले असेसमेंट हो चुका है तो भी 147 पॉसिबल है। सच इनकम और रिकम्प्यूट द लॉस और depreciation allowance और any other allowance और deduction for such assessment year, that is relevant assessment year. The assessing officer may also assess or reassess the income in respect of any issue which has escaped assessment and such comes to his notice subsequently in the course of proceeding. वो केस तो आप ले ही सकते हो, ये देखो इधर लिखा है, ये है आपका सेक्शन 147। वो केस तो आप डेफिनेटली ले सकते हो जिसके लिए आप नोटिस इशू कर रहे हो, जो इंफॉर्मेशन फ्लैग हुई है या सीएजी ने जिसके ऊपर ऑब्जेक्शन रेज किए है। इनफैक्ट आप वो भी ले सकते हो जो आपके ध्यान में आई असेसमेंट चालू करने के बाद। In other words, AO may assess or reassess any income respect of which any issue that has escaped assessment which comes to his notice subsequently in the proceeding, even if the step prescribed in 148A were not followed in relation thereto. Assessment करते वक्त अगर कोई इनकम निकल गई, अब इसके लिए क्या वापस 148A का नोटिस इशू करना है? Answer is no, answer is no. आप बिल्कुल कर सकते हो। So if any income chargeable to tax has escaped assessment, AO may assess, reassess, recompute the total loss depreciation. In fact, कोई और जो आपके ध्यान में आया आप वो भी ध्यान में ले सकते हो। तो चेक कीजिए, यहां से असेसमेंट चालू किया था, कंप्लीट करते करते तक नीचे तक आए। यस, चलिए ध्यान से सुनिएगा। ये सेक्शन 150 है जो कहता है कि भैया कोई टाइम लिमिट नहीं होगा अगर ऑर्डर इन सेक्शंस के अंदर में आया होगा, अपील से आया होगा, रिवीजन से आया होगा, कोर्ट से आया होगा तो। यस, अब आते हैं एक और पॉइंट के ऊपर। ये please highlight this, page number 61। This is again important, this is again important, please read it, फिर समझाता हूं।
बहुत बहुत इजी और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, कुछ भी कॉम्प्लिकेट करने लायक नहीं है इस सिचुएशन में। ये पर्टिकुलर लॉ क्या कह रहा है मैं आपसे ये बताता हूं। ये पर्टिकुलर लॉ कहता है, देखिए 148 में ओल्ड प्रोविजन थी जो कहता था 4 साल या 6 साल में हम कभी भी इशू कर सकते हैं, 4 साल या 6 साल में हम कभी भी नोटिस इशू कर सकते हैं। 1/4/2021 के बाद टाइम लिमिट चेंज हो गए नोटिस इशू करने के, 3 साल या 10 साल। अब ये लॉ क्या कह रहा है, लॉ को सिंप्लीफाई करने के लिए या ज्यादा तकलीफ न बढ़ाने के लिए ये कहता है, अगर मान लीजिए मान लीजिए कोई पर्टिकुलर ईयर है 1/4/2021 के पहले, कोई पर्टिकुलर ईयर है 1/4/2021 के पहले, अगर हम उसके ओल्ड लॉ के हिसाब से नोटिस इशू नहीं कर सकते थे तो हम न्यू लॉ के हिसाब से भी उसका नोटिस इशू नहीं कर पाएंगे। बात बहुत सिंपल है, प्लीज ध्यान से सुनिए। मान लीजिए इनकम एस्केपिंग असेसमेंट कोई पर्टिकुलर ईयर से रिलेटेड है, अगर मैं अब उस ईयर से रिलेटेड नोटिस इशू नहीं कर सकता as per the old law, तो न्यू लॉ के हिसाब से भी मैं उसका नोटिस इशू नहीं कर पाऊंगा। ये लॉ लाना पहली बात तो जरूरी क्यों था ये समझो। ये लॉ लाना इसलिए जरूरी था क्योंकि हो सकता है हो सकता है सर्च एंड सीजर वाले केस जहां पे इनकम एस्केपिंग असेसमेंट वाला इशू है, उन केसेस में डेफिनेटली हो सकता है। पूछिए कैसे, पूछिए कैसे। वो कुछ इस तरह से सर कि मान लीजिए ओल्ड लॉ के हिसाब से आप मैक्सिमम कितना साल पीछे जा सकते थे, 6 इयर्स। न्यू लॉ के हिसाब से अगर इनकम एस्केपिंग असेसमेंट 50 लाख या उससे ऊपर है तो आप कितना जा सकते हो, 10 इयर्स। अब मान लीजिए उस पर्टिकुलर ईयर को ऑलरेडी 6 इयर्स हो चुके हैं, ओल्ड लॉ के हिसाब से उस पर नोटिस इशू नहीं हो सकता था, पर न्यू लॉ के हिसाब से नोटिस इशू हो जाता। अब एओ क्या कहता, नया घड़ी नया राज, नया लॉ 1/4/2021 से आया, अब तो मैं ये भी केस ओपन करूंगा, मैं तो अब ये भी केस ओपन करूंगा। असेसी कहता था ऐसे कैसे ओपन कर दोगे, नया लॉ आ गया तो क्या ऐसा थोड़ी ना होगा, ऐसा थोड़ी ना कुछ भी चलेगा, आपके पुराने लॉ के हिसाब से आपका टाइम लिमिट खत्म हो गया। एओ कहता था मेरे को कुछ नहीं मालूम, नया घड़ी नया राज, पुराने गए राज गए रजवाड़े गए सब गया, मेरे को कुछ नहीं मालूम, नया लॉ आया है, मैं तो नए लॉ के हिसाब से मैं तो नए लॉ के हिसाब से काम करूंगा, पुराने लॉ के हिसाब से काम नहीं करूंगा।
वो बोलेगा ऐसा थोड़ी नहीं चलता, पुराने लॉ के हिसाब से आपका टाइम लिमिट खत्म हो चुका था, कल चल के आप कुछ नया लॉ लेकर के आ जाओगे तो क्या मेरे असेसमेंट वापस ओपन हो जाएंगे? झगड़े हो जाते थे, मारामारी हो जाती थी। लॉ मेकर ने कह दिया अगर ओल्ड लॉ के हिसाब से टाइम लिमिट खत्म हो चुका है तो न्यू लॉ के हिसाब से आप नोटिस इश्यू नहीं कर पाएंगे। No notice under 148A, sorry 148, no notice under 148 shall be issued at any time in a case for relevant assessment year beginning on or before 1/4/2021. 1/4/2021 के पहले वाले कोई भी केसेस। यानी क्या मैं कह सकता हूं cases up to 31st March 2021. If such notice could not have been issued at that time on account of being beyond time limit specified under the provision of section 148(1) as they stood immediately before the commencement of Finance Act, that is 6 years from the relevant assessment year. इसे सिंपली शब्दों में लिखना है तो आगे जाके लिखिए, if notice under section 148 cannot be issued as per old law, then notice for those years cannot be issued in new law. Example, example, suppose A has undisclosed income of let's say rupees 10 crore for the assessment year 12-13. Suppose करके चलते हैं, A has an undisclosed income of 10 crore rupees for the assessment year 12-13. अगर ओल्ड लॉ देखो, ओल्ड लॉ देखो, क्या ये ईयर प्रायर टू 2021 है? यस, यानी अब हम इस प्रोविजन के अंदर में हैं। ओल्ड प्रोविजन कहता था कि अगर आपकी एस्केप्ड इनकम 1 लाख रुपए के ऊपर है तो आप 6 असेसमेंट ईयर तक के case can be opened under section 147।
बताइए, 12-13 असेसमेंट ईयर से 6 साल, 13 14, 14 15, 15 16, 16 17, 17 18, 18 19, यानी 31 March 2019 would have been the last day, would have been the last day जब 147 का नोटिस इशू हो सकता था। Would have been the last day for issue of notice, yes or no? अब न्यू लॉ आ गया 1/4/2021 के बाद। न्यू लॉ कहता है it can be up to 10 assessment year if income escaping assessment exceed 50 lakh. अगर income escaping assessment is exceeding 50 lakh rupees तो आप क्या कर सकते हो, 10 साल तक केस ओपन कर सकते हो। That is, that is 13 14, 14 15, 15 16, 16 17, 17 18, 18 19, 19 20, 21, 20 21, 22 20, 21 22, 22 23। यानी हमारा जो करंट असेसमेंट ईयर है 22 23, लास्ट डेट बन जाती 31/3/2023। If new, if new law is followed. अब देखो झगड़ा क्या होगा। अगर ये असेसमेंट ईयर 12-13 से रिलेटेड केस है, अगर ये असेसमेंट ईयर 12-13 से रिलेटेड है तो एओ क्या बोलेगा आज 2021-22 में एओ क्या बोलेगा? एओ बोलेगा मैं तो 12-13 का भी केस ओपन करेगा, नया घड़ी नया राज। असेसी बोलेगा सर एक मिनट, ये असेसमेंट ईयर 12-13 का लॉ है, कानून आपने 1/4/2021 से बदला है, मेरा टाइम लिमिट ऑलरेडी खत्म, बाबा इलायची खत्म, टाइम लिमिट खत्म, अब कोई केस ओपन नहीं हो सकता। एओ बोलेगा ऐसे कैसे नहीं ओपन हो सकता, मैं केस ओपन कर सकता हूं नए लॉ के हिसाब से, 10 साल तक का पावर है मेरे पास, मैं केस ओपन करेगा। इसमें तो और झंझट बढ़ जाते, जबकि 147 को अमेंड करने का ऑब्जेक्टिव ही यही था कि भैया जो गया गया, आप छोड़ो, नया प्रोसेस लेकर के आओ, सिंप्लीफाई करो चीजों को। अब लॉ क्या बोलता है वापस से पढ़िए। If notice under 148 cannot be issued as per the old law, 4 year or 6 year completed, then notice for those years cannot be issued as per the new law. Now, since, now since for assessment year 12-13, The time limit as per the old law is already over, no fresh notice under section 147 can be issued in assessment year 22-23. I hope you are understanding this, because 6 year already elapsed. Everyone, चलिए एक आपको देता हूं, सॉल्व करिए। चलिए अब आपको देता हूं, सॉल्व करिए। Example number 2, for assessment year 17-18 income escaped assessment was 2 lakh. Can notice be issued in assessment year 22-23? Check करो, चेक करो। यही बेटा ओल्ड लॉ होता, क्या 50 लाख या उससे ऊपर जा रहा है? नहीं, मतलब 10 इयर्स वाला नहीं कंडीशन है। ओल्ड लॉ कहता था हम 4 इयर्स तक के जा सकते हैं। अगर असेसमेंट ईयर 17-18 का मैटर है तो नोटिस कब तक इशू हो सकता है? 18-19, 19-20, 20-21, 21-22 assessment year. Last date would be 31/3/2022. Last date would be 31/3/2022.
यस और नो? न्यू प्रोविजन क्या कहता है? मैक्सिमम 3 इयर्स तक के पॉसिबल है फॉर असेसमेंट ईयर 17-18, 18-19, 19-20, 21-22। अब सोच समझ और दिमाग लगा कि क्या 22-23 में नोटिस इशू कर सकेंगे क्या? क्या 22-23 में नोटिस इशू कर सकेंगे क्या? Answer is no. Sir क्यों कर सकते हैं ना ओल्ड लॉ के हिसाब से, पर न्यू लॉ भी तो पिक्चर में है। Because as per 149 max notice can be issued up to 31/3/2021। यानी, यानी अगर मैं सम अप करूं ओल्ड लॉ न्यू लॉ 148 149 के अंदर में नोटिस पॉसिबल है या नहीं? Old law you have time limit, but as per new law there is no time limit pending. You have time limit pending. As per new law, you don't have time limit pending. A simple case of example number 2, 149 का notice cannot be issued. As per old law, you completed the time limit. As per new law, time limit is pending. A simple case of example number 1, again notice cannot be issued. As per old law, time is pending. New law also, time is pending. बिंदास इशू कर नोटिस, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
For example a case of 2021, 2021 का केस ओल्ड लॉ के हिसाब से भी टाइमिंग पेंडिंग है, न्यू लॉ के हिसाब से भी टाइमिंग पेंडिंग रहेगा। You can issue notice. So again I am summing up, अगर ओल्ड लॉ में टाइम लिमिट खत्म हो चुका है पर न्यू लॉ में टाइम लिमिट पेंडिंग है, can you issue the notice? Answer is no, क्योंकि अगर ओल्ड का टाइम लिमिट खत्म हो चुका है तो न्यू का टाइम लिमिट एप्लीकेबल नहीं है। पर हाँ, अगर ओल्ड का टाइम लिमिट आज भी पेंडिंग है पर न्यू के हिसाब से भी टाइम खत्म हो चुका है तो भी आप क्या नहीं कर सकते, 149 का नोटिस इश्यू नहीं कर सकते। पर दोनों का टाइम लिमिट है तो आप नोटिस इश्यू कर सकते हो। ये बना लो। जिन जिन बच्चों ने अपना क्लास किया है, फास्ट ट्रैक बुक में इसका एग्जाम्पल है, अपना रेगुलर बुक पेज नंबर 4.26 पे इस पे 6 एग्जाम्पल है, 6 एग्जाम्पल पढ़ना। पेज नंबर 4.26 पे इस पे 6 एग्जाम्पल है, 6 एग्जाम्पल पढ़ना। यस और नो, दैट्स इट। तो वापस एक बार एग्जाम्पल 1 समझना। एग्जाम्पल 1 में यहाँ 6 ईयर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके थे, पर न्यू के हिसाब से टाइम बाकी था, पर लॉ क्लियर है, लॉ बोलता है अगर ओल्ड के हिसाब से टाइम लिमिट खत्म तो न्यू में आप नया नोटिस इश्यू नहीं कर सकते। फिर हमने एग्जाम्पल बदला, चलो इनकम एस्केपिंग असेसमेंट पुराना वाला है, ओल्ड के हिसाब से आज भी टाइम लिमिट बचा था, पर न्यू के हिसाब से टाइम लिमिट भी खत्म हो गया है, तो भी नोटिस मत इश्यू करो। इन शॉर्ट सरकार ने सिंप्लीफाई किया, पुराने केसेस को अवॉइड करने की कोशिश की है। पुराने का टाइम लिमिट खत्म, वो केसेस भी ओपन नहीं करना। चलो पुराने का टाइम लिमिट है पर नए के हिसाब से भी टाइम लिमिट खत्म, वो भी केस ओपन नहीं करना। जो हुआ past is past never in future, past is past never in future. हाँ, दोनों के हिसाब से टाइम लिमिट अभी भी बचा है, नोटिस इशू कर दो, पर बाकी पुराने लॉ को अब वो छेड़ना ही नहीं चाहते, उससे वो आगे निकलना चाहते हैं। वो बोलते हैं कि वो गई, एक्स गई, अब इस बारे में बात नहीं करना, अब इस बारे में क्या नहीं करना, बात नहीं करना। यस बेटा, चलिए अब आते हैं 147, बात करता है इनकम एस्केपिंग असेसमेंट की। इनफैक्ट कोई और इनकम भी जो ध्यान में आती है, क्या वो की जा सकती है? यस। 148 बोलता है भैया हम नोटिस इशू करेंगे इनकम एस्केपिंग असेसमेंट के लिए। 148 ए शो कॉज नोटिस का प्रोसीजर बताता है। हालांकि ये प्रोसीजर के लिए कितने एक्सेप्शन है? 3। सर्च एंड सीजर अगर असेसी के घर पे हुई, किसी और के यहाँ हुई पर आपको जो मनी बुलियन ज्वेलरी बिलोंग करते हैं, किसी और के यहाँ हुई आपको अकाउंट्स बिलोंग करते हैं और एओ इस पॉइंट से सेटिस्फाइड है, तो इन तीन केसेस में डायरेक्ट 148, 148 ए का प्रोसेस नहीं है। 149 आपको बताता है time limit for issue of notice. What is the new time limit? 3 years. Income escaping assessment 50 लाख और मोर है तो 10 इयर्स। यस, यहां एक लॉ बोलता है if notice can not be issued as per old law, no new notice as per new law. Further new law के हिसाब से टाइम लिमिट बचा है, सॉरी न्यू लॉ के हिसाब से टाइम खत्म है पर ओल्ड लॉ के हिसाब से भी टाइम लिमिट बचा है, तो भी ऐसे केसेस को हाथ नहीं लगाना। ओल्ड लॉ और न्यू लॉ दोनों में टाइम लिमिट बचा है तो ही केस को हाथ लगाना। 150 there is no time limit. 151 approvals, 152 miscellaneous. आइए मिसलेनियस पे भी बात कर लेते हैं। अगर इनकम एस्केपिंग असेसमेंट, अगर इनकम एस्केपिंग असेसमेंट 17-18 को बिलोंग करता है, जिसका असेसमेंट मान लो, मैं एग्जांपल चेंज कर रहा हूं, 18-19 को बिलोंग करता है, जिसका असेसमेंट मान लो 22-23 असेसमेंट ईयर में ओपन हुआ है, तो tax rate of which year, 18-19 के और 22-23 के। अगर इनकम एस्केपिंग असेसमेंट 18-19 को बिलोंग करती है तो जो टैक्स रेट अप्लाई होंगे टैक्स कैलकुलेशन पर्पस के लिए, जो टैक्स रेट अप्लाई होंगे टैक्स कैलकुलेशन पर्पस के लिए, वो कौन से ईयर के होंगे, 18-19 के या 22-23 के? 152 कहता है वो 22-23 के नहीं, वो 18-19 के ही अप्लाई करेंगे। जिस ईयर से रिलेटेड इनकम है उसी ईयर के टैक्स रेट अप्लाई करेंगे। जिस ईयर से रिलेटेड इनकम थी उसी ईयर के टैक्स रेट अप्लाई करेंगे, उसी ईयर के टैक्स रेट उसी ईयर के बेनिफिट्स अप्लाई करेंगे। Is that done? That's it. यहां आपका असेसमेंट वाला पार्ट भी ओवर होता है। और इसी से रिलेटेड एक Amendment एक और टॉपिक में पढ़ा देता हूं, search and seizure. Search and seizure होने के बाद आपका असेसमेंट हुआ करता था under section 153A and 153C। With effect from 1/4/2021 ये दोनों सेक्शन को स्क्रैप कर दिया एंड नाउ इससे रिलेटेड जो असेसमेंट भी होने वाले हैं वो 147 टू 152 के अंदर में होंगे। इससे रिलेटेड जो असेसमेंट भी होने वाले हैं वो 147 से 152 के अंदर में होंगे। यानी सर्च एंड सीजर के बाद के जो 153 और 153C हुआ करते थे अब वो खत्म हो गए और असेसमेंट जो होंगे सर्च के बाद वो 147 के अंदर ही कैरी आउट किए जाएंगे। बाकी एवरीथिंग रिमेन सेम, बाकी everything remain same. Everybody yes और नो? चेक करो बेटा।
डन है बच्चे? अच्छा जी, एक Amendment और आया है, हमने बाकी सारे Amendment कर लिए। देखिए बाकी सारे Amendment कर लिए, अब 153(1 का भी Amendment कर लेते हैं। सेक्शन 153(1 क्या कहता है? 153(1 कहता है time limit to complete assessment. 153(1 क्या कहता है? Time limit to complete assessment. इसका 153(1 टाइम लिमिट देता था to complete the assessment under section 143(3 और 144। यहां चेंज आया है, यहां चेंज आया है, ध्यान से सुनिएगा, यहां चेंज आया है। आपको रेगुलर बुक के अंदर में पेज नंबर 4.13 पे भी ये दिख जाएगा। यहां पहले असेसमेंट को टाइम लिमिट कंप्लीट होने को हुआ करता था 12 months from the end of relevant assessment year. जो भी रेलेवेंट असेसमेंट ईयर का आप असेसमेंट कर रहे हो, रेगुलर असेसमेंट या स्क्रूटनी असेसमेंट, उस रेलेवेंट असेसमेंट ईयर के एंड से 12 मंथ्स के अंदर में आपको क्या करना है? ऑर्डर पास करना है। ऑर्डर ऑफ असेसमेंट को आपको क्या करना है? पास करना है। Since revise return, belated return का टाइम लिमिट रिड्यूस कर दिया 3 मंथ से, 3 मंथ से 143(1 का समरी असेसमेंट का टाइम लिमिट भी कम कर दिया, 3 मंथ से आपके रेगुलर असेसमेंट को करने के टाइम लिमिट भी कम कर दिया। तो जहां पहले 12 मंथ्स था वहां पे अब 9 मंथ्स आ गया है। जहां पहले 12 मंथ्स था वहां पे अब 9 मंथ्स आ गया है। 9 month from the end of relevant assessment year आपको आपका असेसमेंट कंप्लीट करना होगा। आपको आपका असेसमेंट क्या करना होगा? कंप्लीट करना होगा। Last 281B, last 281B, section 281B provisional attachment के ऊपर वर्क करता है। सेक्शन 281B प्रोविजनल अटैचमेंट के ऊपर वर्क करता है।
यस, पॉइंट समझिए यहां पे क्या है। पहले क्या होता था, प्रोविजनल अटैचमेंट। ये क्या होता है, एओ के पास एक पावर है to attach the assets of assessee for safeguarding the revenue. अगर एओ को कभी भी ऐसा लगता था कि भैया असेसी टैक्स दिए बगैर भाग सकता है या टैक्स की प्रोविजन से बचने के लिए भाग सकता है, तो वो क्या कर देता था, प्रोविजनल अटैच कर देता था। आपके जो असेट्स थे इसको क्या कर देता था, प्रोविजनली अटैच कर देता था to safeguard the revenue, to safeguard the revenue, बराबर है। पर यह पावर वो तभी एक्सरसाइज कर पाता था, ये पावर वो तभी एक्सरसाइज कर पाता था व्हेन असेसमेंट और रीअसेसमेंट इज पेंडिंग। जब कोई असेसमेंट या रीअसेसमेंट पेंडिंग है तभी वो इस पावर को एक्सरसाइज कर पाता था। लेकिन कुछ केसेस में देखा गया, कुछ केसेस में देखा गया कि जिन असेसीज की पेनल्टी ह्यूज आ रही थी वो भी क्या करते थे, देश छोड़ के निकल लेते थे। वो भी क्या कर लेते थे, देश छोड़ के निकल लेते थे या फिर अपनी प्रॉपर्टीज बेच डालते थे और पैसे को इधर उधर कर देते थे। इसलिए, इसलिए to again the safeguard of revenue इस पावर को एक और जगह एक्सटेंड किया। और if penalty under section 271 double A D exceed 2 crore, अगर 271 डबल ए डी की जो पेनल्टी है, ये पेनल्टी भी अगर 2 करोड़ के ऊपर जा रही है तो भी एओ प्रोविजनल अटैचमेंट्स के पावर एक्सरसाइज कर सकता है। यानी ये जो पावर थे प्रोविजनल अटैचमेंट के, ये असेसमेंट या रीअसेसमेंट जब पेंडिंग है तब तो वो कर ही सकता था, लेकिन अब अगर आपका पेनल्टी 271 डबल ए डी के अंदर में, 271 डबल ए डी के अंदर का पेनल्टी अगर 2 करोड़ के ऊपर जा रहा है तब भी वो प्रोविजनल अटैचमेंट अंडर 281 डी मार सकता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो ये इंपॉर्टेंट बन सकता है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो ये इंपॉर्टेंट बन सकता है, तो ये एक बार देख लीजिएगा। यहां पे हमारा असेसमेंट प्रोसीजर, असेसमेंट प्रोसीजर के भी Amendment क्या होते हैं बेटा, कंप्लीट होते हैं।
यहाँ हमारे असेसमेंट प्रोसीजर के भी जो Amendment है ये क्या होते हैं बेटा, कंप्लीट होते हैं। हालांकि 142 1, 143 1, 281 बी और 153 1 ये मैंने आपसे राइट करवाया है। हालांकि मुझे पूरा यकीन है, इनफैक्ट 147 को भी जो हमने शॉर्टकट करके लिखा है वो भी आप लिखेंगे ही लिखेंगे। यस सर, तो एक और Amendment पूरा हुआ, असेसमेंट प्रोसीजर। चलिए अब अगर आगे देखेंगे तो आगे नेक्स्ट टॉपिक पे Amendment पे चलते हैं, that is TDS. TDS is the next topic जिसका Amendment आज हम लोगों को देखना है। टीडीएस, टीसीएस। हालांकि बहुत सारे Amendment इसके अंदर में नहीं है, पर जितने भी है सारे के सारे रिलेवेंट है, सारे के सारे रिलेवेंट है, क्योंकि इसमें केस स्टडी रिलेटेड क्वेश्चन क्या किए जा सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, राइट। TDS TCS page number 48 से आपको दिख जाएगा। टीडीएस टीसीएस सबसे पहला सेक्शन आ रहा है सेक्शन 194P। ये सेक्शन 194P क्या है मैं आपको बता दूं, ये एक एग्जम्पशन है जो सीनियर सिटीजन्स को प्रोवाइड किया गया है। ये एक एग्जम्पशन है जो सीनियर सिटीजन्स को प्रोवाइड किया गया है। देखिए होता क्या था, सीनियर सिटीजन का यहाँ पे भी जो डेफिनेशन है ये थोड़ा सा चेंज है। जनरली हम सीनियर सिटीजन इनकम टैक्स में तब मानते हैं जब किसी असेसी की एज 60 ईयर्स और मोर हो, यस और नो। तो किसी असेसी की एज जब 60 ईयर और मोर होती है तब हम उसे सीनियर सिटीजन मानते हैं। लेकिन ये सेक्शन के लिए सीनियर सिटीजन मतलब 60 ईयर्स वाला नहीं है, ये असेसी के लिए सीनियर सिटीजन मतलब 75 ईयर्स का है। तो ऐसे सीनियर सिटीजन जो 75 ईयर्स के हैं और जिनको जनरली पेंशन या सिर्फ इंटरेस्ट इनकम आ रहा है, पेंशन या सिर्फ इंटरेस्ट इनकम आ रहा है, ऐसे लोगों के लिए रिटर्न फाइलिंग से एग्जम्पशन प्रोवाइड किया गया है। मतलब अगर इनका टीडीएस डिडक्ट कर लिया किसने, बैंक ने, बैंक ने अगर इनका टीडीएस डिडक्ट कर लिया on the pension they are receiving और on the interest they are receiving, तो इन लोगों को रिटर्न भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इन लोगों को क्या करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, रिटर्न भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। To whom, a senior citizen. इसके लिए एक नया सेक्शन ला करके रखा है, सेक्शन 194P, जो आपको ये बेनिफिट प्रोवाइड करता है। चेक करिएगा page number 48, section 194P, the benefit available to senior citizen. Section 194 194P required the deduction of tax at source on the basis of rate enforced by a specified bank. TDS कौन डिडक्ट करेगा भैया? Specified bank. तो स्पेसिफाइड बैंक कौन हो गया मालिक? डिडक्टर।
Being a notified banking company, on the total income of specified senior citizen for the relevant assessment year computed after giving to the effect, computed after giving to the effect of deduction under chapter 6A and rebate under section 87A. तो उसकी जो टोटल इनकम होगी उसके ऊपर वो क्या करेगा, टैक्स डिडक्ट करेगा after giving the benefit under chapter 6A that is deductions and 87A के रिबेट के बाद इफ एनी अगर कोई इनकम आती है तो बैंक इसके ऊपर टीडीएस करेगा। अच्छा जी, the specified senior citizen is exempted, the specified senior citizen is exempted from filing his return of income. तो उसके रिटर्न ऑफ इनकम को उसको क्या दिया गया है, एग्जम्पशन दिया है सेक्शन को ला करके for the assessment year relevant to the previous year in which tax has been deducted. So specified bank का मतलब क्या है, अ बैंकिंग कंपनी और which is a scheduled bank and has been appointed as agent of RBI. Specified senior citizen, senior citizen मतलब इंडिविजुअल होना चाहिए, रेसिडेंट होना चाहिए, जिनकी एज 75 इयर्स और मोर होनी चाहिए। जैसे कि मैंने कहा सीनियर सिटीजन यहाँ पे 60 से नहीं 75 से आता है, right. Having his pension income, having his pension income also he should have no other income except income except interest income. यानी दो ही तरह की इनकम आ रही हो जिनको, या तो पेंशन इनकम या तो interest income received और receivable from any account maintained by such individual, by such individual in the bank and has furnished a declaration to the specified bank containing such particular in prescribed form and verified in the prescribed manner. Accordingly, Rule 26D to the prescribed form and manner for furnishing declaration is given below. तो भैया एक रूल 26 आया है जिसके अंदर में आपको क्या बताया गया है, डिटेल्स बताई गई है, जैसे फॉर्म मतलब फॉर्म 12 BBA ये लाया गया है। डिडक्शन जो होगा ये after allowing chapter 6A and rebate होने वाला है, and and the declaration and evidence for claiming the deduction shall be properly maintained by specified bank and shall be made available to commissioner of income tax. ये सारी डिटेल लेने के बाद ही वो अपना टीडीएस कट करेंगे, और टीडीएस अगर बैंक ने कट कर दिया तो सीनियर सिटीजन को रिटर्न भरने की जरूरत नहीं। पर ये जितनी भी डिटेल वो सीनियर सिटीजन से कलेक्ट करेंगे, सारी डिटेल्स को वो क्या करेंगे, संभाल के रखेंगे और चीफ कमिश्नर के सामने जब भी जरूरत पड़ी वो क्या करेंगे, इसे प्रोड्यूस करेंगे। तो सेक्शन 194 पी अगर आप मेरे को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कहेंगे, मैं इतना रेलेवेंट नहीं मानूंगा इसे, सेक्शन 194 पी। दूसरा एक नया सेक्शन आया है 194 क्यू। दूसरा एक नया सेक्शन आया है सेक्शन 194 क्यू, जिसकी एप्लीकेबिलिटी आई है 1/7/2021 से, जिसकी एप्लीकेबिलिटी आई है 1/7/2021 से। जी हाँ, 1/7/2021 से इस सेक्शन की एप्लीकेबिलिटी आई है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो भैया ये इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स के बेसिस पे है, ठीक है। 206C 1H, आपने टीसीएस का ये प्रोविजन देखा होगा, ये वैसे पिछले साल का Amendment था। कब बेटा? फाइनेंस एक्ट के अंदर में ये पिछले साल का Amendment था 206C1H, जो कहता था कि अगर, अगर कोई सेलर है जो गुड्स सेल कर रहा है एक्सीडिंग रुपीस 50 लाख और इस सेलर का turnover in previous preceding year is 10 crore और मोर, तो सेलर विल कलेक्ट टीसीएस। तो टीसीएस का यह प्रोविजन था जो कहता था सेलर अगर गुड सेल कर रहा है 50 लाख के ऊपर, सेलर अगर गुड सेल कर रहा है 50 लाख के ऊपर और इस सेलर का turnover in the previous preceding year 10 crore और उससे ऊपर है, तो सेलर क्या करेगा? बायर से टीसीएस कलेक्ट करेगा। जब उन्होंने ये सेक्शन लेकर के आया तो टीसीएस के अंदर में काफी अच्छे कलेक्शंस हुए और उन्होंने यही सेक्शन उठा के कट कॉपी पेस्ट टीडीएस के अंदर में डाल दिया in the name of section 194Q, in the name of section 194Q. The section is very wide enough to cover any kind of purchase of goods, any kind of purchase of goods. जहां सेलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है 206C1H में टीसीएस कलेक्ट करने की, वहीं कई बायर्स के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी गई है, कई बायर्स के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी गई है किसके लिए? टीडीएस करने के लिए। आप सभी को पता होगा बायर मतलब वो पैसे पे कर रहा है वो टीडीएस काटेगा, सेलर कलेक्ट कर रहा है इसलिए वो टीसीएस करेगा। अब आपके मन में जाहिर सी बात है क्वेश्चन अराइज हो गया, तो सर मुझे टीडीएस करना है या टीसीएस करना है? अब यहां पे कंडीशन उल्टी डाल दी, अगर बायर का turnover in previous preceding year exceed कर जाता है किससे बेटा? 10 करोड़ से, तो बायर को टीडीएस करना है, नहीं तो फिर ये गेम कहां चले जाएगा? टीसीएस में चला जाएगा। मान लो अगर दोनों सेक्शन एप्लीकेबल हो गए, TDS as well as TCS, मतलब अगर 206C1H भी अप्लाई कर गया और 194Q भी अप्लाई कर गया, what will prevail? What will prevail? भाई साहब 194Q will prevail, 194Q will prevail. 194 को जब आप पढ़ोगे तो आपको खुद ही समझ में आएगा कि 194Q क्या होगा, प्रिवेल कर रहा है। सर ये आया था आपका फाइनेंस एक्ट 2020 से, ये आया है फाइनेंस एक्ट 2021 से, इसकी एप्लीकेबल डेट है 1/7/2021 से, यानी 1/7/2021 के बाद जब भी आप क्या करोगे बेटा, परचेस कर रहे हो, एग्रीगेट वैल्यू जिसकी 50 लाख रुपीस से ऊपर जा रही है, तो बायर को क्या करने की जरूरत है, टीडीएस करने की जरूरत है।
आइए सर पढ़ते हैं 194 Q। Section 194 Q requires any person being a buyer who is responsible for paying any sum to resident seller. अगर बायर कोई भी सम पे कर रहा है, किसको? रेसिडेंट सेलर को, for purchase of goods the value और aggregate value exceeding 50 lakh rupees in a previous year, he will deduct the tax at the rate of 0.1% on such sum exceeding 50 lakh. He will collect a sum of 0.1% exceeding 50 lakh. चलिए इधर आइए, यानी अगर मैं सेक्शन 194 क्यू की बात करूं, पेयर कौन होना चाहिए? Any person. सर पेई कौन होना चाहिए? Resident seller. Purchase exceeding rupees 50 lakh, TDS at the rate of 0.1% on the value exceeding 50 lakh, on the value exceeding 50 lakh. Yes sir, buyer मतलब कौन? Buyer means a person whose turnover in previous preceding year exceed 10 crore. मतलब कोई भी व्यक्ति आज जो खरीद रहा है सर, तो क्या सेक्शन 206C1H और 194Q दोनों एग्जिस्ट कर रहे हैं? बिल्कुल भाई साहब, दोनों एग्जिस्ट कर रहे हैं। यस, यहां जो 10 करोड़ की कंडीशन है वो बायर पे है, टीसीएस में जो 10 करोड़ की कंडीशन है वो सेलर पे है। ये बात याद रखिएगा साहब। दूसरी बात, 194Q एनी पर्सन अगर रेसिडेंट सेलर को दे रहा है कितने से ऊपर, 60 लाख के ऊपर, तो 0.1% का टीडीएस आएगा। अगर मैं एग्जांपल की बात करूं सर, अगर बायर क्या परचेस कर रहा है सर, गुड्स परचेस कर रहा है वर्थ रुपीज 60 लाख, तो TDS is equal to 0.1% of 10 lakh. Hope you are understanding this. लिख लो।
अब इस सेक्शन के आने की वजह से, अब इस सेक्शन के आने की वजह से कई चीजें टीडीएस के अंदर में आ जाएगी। मतलब आप जिन जिन चीजों को गुड्स कह सकते हैं वो सारी चीजें टीडीएस के अंदर में आ जाएगी। जी हाँ, अगर आपको याद हो तो जब हम लोगों ने रेगुलर क्लास के अंदर में इस सेक्शन का एनालिसिस किया था, हमने बहुत डिटेल के अंदर में इसका एनालिसिस किया था। अगर आपको याद हो तो चलिए मैं आपको बताता हूं। बायर का turnover in previous preceding year अगर 10 करोड़ से ऊपर जा रहा है तो प्रीवियस ईयर में जो वो गुड्स परचेस कर रहा है किसी भी व्यक्ति से, एक व्यक्ति से अगर वो परचेस कर रहा होगा 10 करोड़ के ऊपर का, तो उसको क्या करने की जरूरत है मालिक, टीडीएस करने की जरूरत है एट द रेट ऑफ 0.1%। अब कुछ बातें, कुछ नोट्स की बात अगर हम कर लें, in 206C1H and 194Q, section 194Q will prevail. इन पॉइंट्स पे जरूर क्वेश्चन पूछेगा, मैं आपको लिख के देता हूं साहब, इन पॉइंट पे जरूर क्वेश्चन पूछेगा, राइट। अच्छा, अब एक दूसरा सवाल, आप सभी को पता है एक सेक्शन है 194O, हाँ या ना? क्या सेक्शन है जरा याद करके बताओ। There is a section called as 194O, e commerce operator e commerce participant को पेमेंट करता है, e commerce operator e commerce participant को पेमेंट करता है, और ये पेमेंट होता है लिस्टिंग ऑन द वेबसाइट. मतलब अमेजॉन के ऊपर अगर विजय सारडा का प्रोडक्ट लिस्टेड है, वी लर्न क्लासेस का प्रोडक्ट लिस्टेड है अमेजॉन के ऊपर, तो अमेजॉन जब मुझे पे करता रहेगा, अमेजॉन जब मुझे पे करता रहेगा तो वो क्या करेगा भाई साहब, टीडीएस कट करेगा। यानी सेक्शन 194O 194Q दोनों इंटरप्ले में एक साथ आ सकते हैं। कैसे आ सकते हैं? ये बाइंग ऑफ गुड्स के ऊपर है, ध्यान से, ध्यान से देखिएगा, यहां पे ये बाइंग ऑफ गुड्स के ऊपर है और सिमिलर तरीके का पेमेंट 194O के अंदर में भी कवर हो सकता है, क्योंकि वेबसाइट के थ्रू भी परचेसिंग हो सकती है। So if section 194O and section 194Q, in section 194O and 194Q, what will prevail? TDS अब कौन से सेक्शन में कटेगा?
194O। यस, इस बात पे ऑलरेडी क्लैरिफिकेशन भी इशू हो चुका है कि भैया अगर 194O और 194Q साइमल्टेनियसली अप्लाई कर रहे होंगे, 194O ई कॉमर्स ऑपरेटर वाला एंड 194Q दोनों साइमल्टेनियसली अप्लाई कर रहे होंगे, तो भाई साहब 194O will prevailed. In 206C1H and 194O, 194O will prevail. अगर 206C1H and 194O दोनों एक साथ लग रहे हैं तो ऐसे केस में 194O will prevail. ये तीनों पार्ट लिख के रखिए, मैंडेटरी है। अच्छा जी, आप सभी को पता है कि भैया जब भी हम टीडीएस कट करते हैं, जब भी हम टीडीएस कट करते हैं पैन नंबर देना जरूरी है। अगर पैन नंबर प्रोवाइड नहीं किया, अगर पैन नंबर प्रोवाइड नहीं किया तो टीडीएस जो कटता है वो 20% से कटता है, लेकिन इस सेक्शन के लिए एक एक्सेप्शन है। If seller do not provide PAN, deduct TDS at the rate of 5% instead of 0.1%. Yes प्रभु, सो बड़ा सिंपल है, कोई भी पर्सन रेसिडेंट सेलर को गुड्स के लिए, गुड्स के लिए, गुड्स के लिए अगर गुड्स परचेस करने के लिए अगर पेमेंट कर रहा है और ये परचेस ऑफ गुड्स का पेमेंट 50 लाख रुपीस से ऊपर जा रहा है इन अ ईयर, तो अमाउंट एक्सीडिंग 50 लाख के ऊपर 0.1% का टीडीएस।
आएगा। अब आपको पता है इससे कई चीजें इशू अराइज हो जाएंगे, जैसे कुछ यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं, बाकी तो मैंने खैर लेक्चर में डिस्कस किया है। हर वो चीज जो गुड्स कही जा सकती है, क्योंकि आपके मन में एक सवाल जरूर आएगा, क्या गुड्स डिफाइंड है? आंसर इज नो। वैसे इसके ऊपर बहुत सारे केसेस हुए हैं, इसके ऊपर बहुत सारे केसेस हुए हैं। क्या कैपिटल एसेट भी गुड्स में आएंगे या सिर्फ रेवेन्यू एसेट गुड्स में आने चाहिए? बहरहाल गुड्स को डिफाइन नहीं किया गया है और इसीलिए इस सेक्शन का जो स्कोप है ये अभी बहुत बड़ा है। हाल फिलहाल में जब तक गुड्स डिफाइन नहीं है तो कैपिटल गुड्स और रेवेन्यू गुड्स दोनों कवर होते हैं। इनफैक्ट इलेक्ट्रिसिटी को भी गुड्स माना गया है कई केस लॉस के अंदर में, तो इलेक्ट्रिसिटी बिल भी अगर आपका 50 लाख रुपीस से ऊपर जा रहा है तो क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या यहाँ पे टीडीएस कटेगा? आंसर आना चाहिए यस। आपको अगर याद हो तो नॉन रेसिडेंट टैक्सेशन में हम लोग कैंड सॉफ्टवेयर नाम की एक चीज पढ़ते हैं। कैंड सॉफ्टवेयर भी एक गुड्स माना गया है, तो क्या उसके ऊपर भी टीडीएस लगेगा? तो ऐसे अन्य कई सवाल अब खड़े हो जाते हैं जब तक कि इस सेक्शन के अंदर में गुड्स या एटलीस्ट एक एक्सक्लूजन लिस्ट नहीं आ जाती, तब तक के इस सेक्शन का स्कोप है ये बहुत बड़ा है। तब तक के इस सेक्शन का जो स्कोप है ये क्या है बेटा, बहुत बड़ा है, राइट। अच्छा जी सर, अच्छा जी सर, सर मुझे एक बात बताइए, जब ये 50 लाख की लिमिट काउंट करते रहेंगे, आपने बोला एक साल के अंदर में ये 50 लाख होना चाहिए, जब ये 50 लाख की लिमिट काउंट करते रहेंगे तो क्या टर्नओवर 1/7/2021 के बाद देखना है या टर्नओवर तो 1 अप्रैल से ही काउंट करना है? सर टर्नओवर तो 1 अप्रैल से ही काउंट करना है आपको। आपको जो टर्नओवर काउंट करना है 50 लाख के पर्पस के लिए वो तो 1 अप्रैल से ही काउंट करना है। टीडीएस 1/7/2021 के बाद कट होगा। So turnover is counted from 1st April 2021, not from 1/7/2021. Done है प्रभु, बहुत शानदार, बहुत शानदार। चलिए सर, सिंस we know कि भैया टीसीएस और टीडीएस दोनों इंटरप्ले में आ सकते हैं, तो पहले क्या डिडक्ट करना है? वी ऑलरेडी सेड 194Q। तो यानी अगर इस पे टीसीएस हो चुका होगा तो टीडीएस की जरूरत नहीं, टीडीएस हो जाएगा तो टीसीएस की जरूरत नहीं। तो ये बात मान के चलिएगा। यस सर, यहां पे लिखा था the payment Payee will be resident seller. यही अगर नॉन रेसिडेंट सेलर हुआ तो TDS will be under section 195। Done है बच्चा? जी हाँ। सो दो सेक्शन हम लोगों ने कंप्लीट किए। The first one was 194P, the another one was 194Q. Let us move further. Let us move further. In fact अगर आप देखोगे ये 194Q आपके पेज नंबर 5.28 पे भी दिखा हुआ है। सो 5.28 को आप लोग क्या कर सकते हो, देख सकते हो। यस प्रभु, चलिए अगर आपको याद हो तो हम लोगों ने अभी अभी ये देखा था कि भैया इफ सामने वाले व्यक्ति ने आपको पैन नंबर नहीं दिया under section 194Q, the TDS will be 5% instead of 20%, और इन दिस पर्टिकुलर सेक्शन 1% के जगह 5% आएगा। हालांकि अगर कोई पैन नंबर नहीं देता है तो आपको याद होगा 206 डबल ए के तहत 20% होता है। तो 206 double A is also amended to include 194Q. At the same time third amendment हुआ है 206 डबल ए के अंदर में। 206 डबल ए के अंदर में ये लिख दिया गया है कि भैया अगर सामने वाले ने क्या प्रोवाइड नहीं किया, पैन नंबर प्रोवाइड नहीं किया, तो in case of 194O and 194Q instead of 20% the TDS rate will be 5%। तो थर्ड Amendment जो आया है वो आपको देखने को मिलेगा, इसी का रिफ्लेक्शन इन 206 डबल ए। यस, चलिए इंपॉर्टेंट कैटेगरी में ये, फिर आते हैं साहब 206 AB, again important category. 206 AB again important category. In order to punish the non filer of return of income, जो लो, लोग रिटर्न फाइल नहीं करते इन्हें पनिश करने के लिए एक और चीज निकाली गई है कि भैया इनका टीडीएस जो है ये ज्यादा रेट पे कट करो। वैसे मैं आपको बता दूं रिटर्न फाइल ना करने पे 234A तो लगता ही लगता है, आपकी बेस्ट जजमेंट असेसमेंट हो सकती है, यस, आपको फीस लग सकती है, आपके लॉसेस कैरी फॉरवर्ड नहीं हो सकते, वो सब तो है ही है। इन्होंने बोला भैया अच्छा तुम रिटर्न नहीं फाइल करते हो, रिटर्न रेगुलरली फाइल नहीं करते हो, चलो हम एक और काम करेंगे, ऐसे लोग जो रिटर्न फाइल नहीं करते इनका जो टीडीएस है ये भी हायर रेट पे कटवाया जाए। ऐसे लोगों का जो टीडीएस है ये भी हायर रेट पे कटवाया जाए। अच्छा जी, तो इधर आइए, page number 49। As per section 206 AB required tax to be deducted at source, tax to be deducted at source under the provision of this chapter on any sum or income or amount paid or credited by any person to specified person at the higher rate of, इनमें से हायर रेट के ऊपर टीडीएस कटेगा। Point number A, at twice the rate prescribed in the act, act के अंदर में जो रेट प्रिस्क्राइब है वो। Point number B, at twice the rate given in force. Point number C, at 5%. इसे रादर ए, बी और सी कर ले। तो टीडीएस जो डिडक्ट होगा ये हाईएस्ट रेट पे होगा, एक rate given in the act, दूसरा रेट इन फोर्स और तीसरा 5%। तीनों में से जो भी हायर होगा उसके ऊपर आपने क्या कट करना है, टीडीएस कट करना है। However, 206 AB is not applicable in case of tax deductible under section 192, 192A, 192M, wait, 192B, 194, sorry, I stand corrected. 206AB is not applicable in case of section 192, 192 means salary, क्योंकि सैलरी के ऊपर टीडीएस रेट फिक्स है। 192A, 194B ऑलरेडी 30% पे डबल कर दोगे तो 60 हो जाएगा। 194 double B winning from horse races double कर दोगे तो 60 हो जाएगा। 194 LBC इंटरेस्ट वाला एंड 194 N कैश विड्रॉल वाला। तो इन सेक्शंस के ऊपर 206 AB एप्लीकेबल नहीं है। इनके ऊपर जो टैक्स कटना है ये नॉर्मल रेट ही कटना है, normal rate in the act. इन लोगों के ऊपर इस पॉइंट को भी स्टार मार्क करके रखे, इन सेक्शंस पे 206 AB वर्क नहीं करता। In case of provision of 206 AA also applicable to the specified person in addition to the provision of this section, then tax required to be deducted at higher of the two rates in 206 AA और 206 AB। मुझे लगता है इसके ऊपर आपको कोई केस स्टडी क्वेश्चन बना करके मिल सकता है। पॉइंट क्या है ये समझ लीजिए। पॉइंट यहाँ पे ये है, मान लीजिए अगर आपने पैन नंबर प्रोवाइड नहीं किया तो TDS will be at the higher rate of rate given in the act, rate in force और 20%। मान लो सामने वाले ने पैन भी प्रोवाइड नहीं किया, ना ही सामने वाले ने रिटर्न भरा है, अब 206 डबल ए भी अप्लाई कर गया, 206 ए बी भी अप्लाई कर गया। अगर दोनों सेक्शन अप्लाई कर गए 206 डबल ए एंड 206 ए बी, कौन सा लगेगा भाई साहब? लॉ में बोला भैया दोनों चेक करना, दोनों में से जो भी हायर रेट है वो लगा देना।
मतलब अगर 206 डबल ए में हायर रेट हो रहा है लेट से 20% और 206 ए बी के हिसाब से हायर रेट हो रहा है लेट से 5%, तो 206 डबल ए लगा देना और काम खत्म कर देना। 206 डबल ए लगा देना और काम खत्म कर देना। स्पेसिफाइड पर्सन मतलब कौन होगा? A person who has not filed the return of income for both the two assessment year relevant to the two previous year immediately prior to the previous year. अगर प्रीवियस ईयर के पहले दो साल अगर आपने रिटर्न नहीं भरा है and the time limit to file the return has expired and the aggregate tax deducted at source or collected at source in case is 50,000 more in each of two previous year. वापस से समझिएगा सा लॉ क्या कह रहा है। लॉ कह रहा है, लॉ कह रहा है कि भैया स्पेसिफाइड पर्सन मतलब कौन? सपोज ए 206 AB comply करेगा if B has not filed ROI for 2 years prior to previous year. Previous year के पहले दो साल से अगर उसने रिटर्न नहीं भरा है एंड टीडीएस और TCS in such 2 years exceed rupees 50,000 in each year. और अगर इन दोनों सालों में जो टीडीएस कटना चाहिए था या टीडीएस का जो अमाउंट है ये 50,000 या उस 50,000 से अगर ज्यादा है तो ऐसे केस में ए बी का जो टीडीएस डिडक्ट करेगा, TDS will be at the higher rate of twice the rate in act, twice the rate in force और 5%, whichever is higher. So अगर B ने, मान लीजिए A और B के बीच का ट्रांजैक्शन है, मान लीजिए A और B के बीच का ट्रांजैक्शन है, और अगर B ने क्या नहीं किया है बेटा, B ने रिटर्न फाइल नहीं किया है, B ने क्या नहीं किया है बेटा, रिटर्न फाइल नहीं किया है for at least 2 years prior to the previous year and each such year की आपकी जो टीडीएस कट हो रहा है वो 50,000 से ज्यादा है, तो भैया ए फिर क्या करेगा, टीडीएस हायर रेट पे डिडक्ट करेगा because B is non filer. However, specified person does not include a non-resident who does not have a permanent establishment in India. Yes, non-resident include नहीं होंगे जिसके पीई इंडिया के अंदर में नहीं है।
यस, चलो वापस से देखते हैं। स्पेसिफाइड पर्सन मतलब कौन? अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी दूसरे व्यक्ति को पेमेंट कर रहा है other than the payment covered in 192, 192A, 192B, 192 double B, 194 LBC and 194N, in payment को छोड़ के कोई भी पेमेंट कर रहा है जिसमें रिसीवर, रिसीवर, रिसीवर ने पिछले दो साल से क्या नहीं भरे हो, रिटर्न नहीं भरे हो, और, और ईच सच ईयर का आपका टीडीएस टीसीएस लायबिलिटी 50,000 से ऊपर जा रहा है, तो ऐसे केस में 50,000 या उससे ऊपर जा रहा है, तो ऐसे केसेस के अंदर में भाई साहब आप पेयर टीडीएस जो काटेगा ये हायर रेट पे काटेगा, टीडीएस जो काटेगा ये हायर रेट पे काटेगा। चेक। महत्वपूर्ण बात यह है, महत्वपूर्ण बात यह है कि 206 एबी का भी इफेक्टिव डेट जो है, इसका भी इफेक्टिव डेट जो है ये 1/7/2021 है। इसका भी जो इफेक्टिव डेट है ये 1/7/2021 है। हालांकि इस सेक्शन के लिए इफेक्टिव डेट का कोई लॉजिक नहीं बनता है एज सच, बट इसका इफेक्टिव डेट 1/7/2021 है। अब आपको एक इनसाइट बताता हूं। इनसाइट ये है इस सेक्शन का that TDS is deducted even when he was under no obligation to file ROI. इस सेक्शन में सबसे टेढ़ी बात या सबसे अजीब बात कह लीजिए आप ये है कि ये सेक्शन एप्लीकेबल हो जाएगा, भले ही सामने वाले को रिटर्न भरने की जरूरत ही नहीं थी। अब आपके मन में जाहिर सी बात है क्वेश्चन आएगा कि यार सर ये तो बड़ा इलॉजिकल पॉइंट हो गया, सामने वाले को रिटर्न भरने की जरूरत नहीं है तो भी आप फिर टीडीएस काटेंगे। आप मेरी एक बात समझिए सर, टीडीएस वैसे भी क्रेडिट बोल के मिल रहा है, आपका जो टीडीएस कट हो रहा है ये वैसे भी क्रेडिट बोल करके मिल रहा है, तो इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, बस इतना ही है कि आप क्या करोगे, टीडीएस कट जरूर करोगे, इवन व्हेन सामने वाले का आप चेक करना है, सामने वाले ने रिटर्न भरा, आंसर इज नो। आपको ये नहीं देखना है कि उसका ऑब्लिगेशन था या नहीं था। पॉइंट अंडरस्टैंड कीजिए, विजय जब किसी को भी पेमेंट करता रहेगा, विजय क्या करेगा, विजय जब भी किसी को पेमेंट करता रहेगा, विजय ये देखेगा उसने रिटर्न भरा है या नहीं भरा है, आंसर इज रिटर्न नहीं भरा। दूसरा पॉइंट, हर साल में टीडीएस लायबिलिटी 50,000 से ऊपर थी, आंसर इज यस। काम खत्म, आपको टीडीएस डिडक्ट करना है एट हायर रेट, आपको टीडीएस डिडक्ट करना है एट हायर रेट। आपको यह दिमाग नहीं लगाना है whether he was at obligation to file return of income और not. So TDS will be deducted even when the other person was at no obligation to what? File ROI. Example समझिए, एग्जाम्पल समझिए साहब, एग्जाम्पल समझिएगा। ये एग्जाम्पल पेज नंबर 5.43 पे भी, एग्जाम्पल पेज नंबर 5.43 पे आपके मॉड्यूल 3 के अंदर में कवर किया गया है। यस, मिस्टर ए अर्न्ड, वहीं से लिखा रहा हूं वापस, mister A earned interest 5 lakh in both the preceding year, TDS of 50,000 was deducted under section 194A in each year. He did not file ROI nor he was at obligation to file ROI. TDS will be deducted under section 206AB at higher rate.
तो सामने वाले के ऊपर ऑब्लिगेशन है या नहीं है ये आपका मैटर ही नहीं है जब आप 206 AB के अंदर में, ये आपका मैटर ही नहीं है जब आप 206 AB के अंदर में। एवरीबॉडी परफेक्ट बेटा। टीडीएस के साथ साथ ही एक और सेक्शन है, इसी का भाई आया है, इसी का भाई आया है, बिल्कुल नया ताजा तरीन कट कॉपी पेस्ट वाली चीज है, 206 CCA। इसी का सेक्शन आया 206 CCA। जैसे टीडीएस के अंदर में सामने वाले ने रिटर्न नहीं भरा, आपने क्या किया, टीडीएस हायर रेट पे डिडक्ट किया, सेम चीज उठा के टीसीएस वालों को भी बोल दिया कि जो व्यक्ति टीसीएस काट रहा है सामने वाले का रिटर्न देके चेक करे कि भैया सामने वाले ने रिटर्न भरा है कि नहीं। अगर सामने वाले ने रिटर्न नहीं भरा, TCS will be deducted at higher rate, check करो। As per 206 AA, which is again inserted with effect from 1/7/2021, requires that tax to be collected at source under the provision of this chapter on any sum or amount received by any person from a specified person at higher rate of twice the rate in the act or 5%. Twice the rate given in the act or 5%. The provision of 206 CC requires that tax collection to be at higher rate if person fails to provide his PAN number. The provision of section 206 CC does not apply to non-resident who does not have a permanent establishment in India. It may be noted that where 206 CC is applicable for not furnishing the PAN, 206 CCA is applicable to specified person who has failed to file return of income. वापस से यहाँ पे वही बात बोली है, वापस से यहाँ पे वही बात बोली है कि भैया मान लीजिए 206 CC और 206 CCA, यहाँ पे दोनों प्रोविजन एक साथ वर्क करेंगे। अगर सामने वाले ने पैन भी प्रोवाइड नहीं किया और रिटर्न भी नहीं भरा है, tax will be at a higher rate whatever in given in any of the section. 206 CC और 206 CCA जिसमें भी हायर रेट होगा उस रेट पे डिडक्ट कर देना, game over. Specified person means a person who has not filed the return of income for both the two assessment year relevant to the previous year prior to the previous year in which tax is required to be collected. जिस previous year में आपको tax collection करना था उसके पहले के दो साल में अगर आपने रिटर्न नहीं भरा है तो ये सेक्शन एप्लीकेबल है। यस, In case provision of 206 CCA are also applicable to specified person in addition to 206 CCA, then tax is required to be collected at a higher of two rates. At a higher of two rates. In short, complete cut copy paste है 206 AB का, नया सेक्शन आया 206 CCA, नया सेक्शन आया 206 CCA, काम खत्म, गेम ओवर। यस, हाँ, हो सकता है आपको इंस्टीट्यूट जो गाइडलाइन दे उसके अंदर में, इंस्टीट्यूट जो अभी गाइडलाइन दे उसके अंदर में हो सकता है 30 जून 2021 को जो डिपार्टमेंट का क्लैरिफिकेशन आया था वो भी दे। ये 30 जून 2021 का जो क्लैरिफिकेशन आया है ये आपके पेज नंबर 5.87 पे आया है, ऑलरेडी मैंने इंक्लूड करके रखा है। पेज नंबर 5.87 पे ऑलरेडी 30 जून 2021 का जो गवर्नमेंट का क्लैरिफिकेशन आया है वो मैंने इंक्लूड करके रखा है, तो प्लीज़ एक बार वो चेक कर लेना। डन प्रभु। चलिए इसी के साथ साथ भाई जी हमारा एक और टॉपिक का Amendment खत्म हुआ, and that is T D S T C S. T D S T C S भी इसी के साथ साथ हमारा क्या होता है मालिक, खत्म होता है। चेक कर लो। चलिए अब बात करते हैं आज के तीसरे Amendment की, आज के तीसरे टॉपिक के Amendment की, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, इसके बाद हमारा सिर्फ ट्रस्ट बचेगा, सेट ऑफ बचेगा, सैलरी बचेगा और कैपिटल गेन बचेगा। तो मुझे लगता है कि आज का लेक्चर तो हम डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के साथ खत्म कर देंगे, अगले लेक्चर के अंदर में वो भी पार्ट इंक्लूड करके डीटी वाले पूरे Amendment हम खत्म कर देंगे। और इंटरनेशनल टैक्स के अंदर में इतने सारे Amendment है नहीं, राइट, तो वो शायद तीसरे या बहुत हद पार हो गई तो चौथे पार्ट के अंदर में खत्म हो जाएगा, राइट। मगर इस संडे से पहले आपका सारा चीज हो जानी चाहिए, ये संडे से पहले सारी चीज आपकी हो जाएगी। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन पेज नंबर 65 पे चलिए साहब, पेज नंबर 65 पे चलिए, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन पे चलते हैं। आपको पता है एक टॉपिक हुआ करता था, एक टॉपिक हुआ करता था, ये टॉपिक को खैर उन्होंने पूरा ही खत्म कर दिया, इनकम टैक्स सेटलमेंट कमीशन। एक टॉपिक हुआ करता था इनकम टैक्स सेटलमेंट कमीशन, इस टॉपिक को उन्होंने पूरा का पूरा ही खत्म कर दिया, right. Income tax settlement commission की जगह पे ये लोग क्या लेके आ गए, आईटीएससी के जगह पे ये लोग लेकर के आ गए भैया डिस्प्यूट रेजोल्यूशन बॉडी। आईटीएससी को पूरा का पूरा ही खत्म कर दिया, राइट, और इसके जगह पे आ गया है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन बॉडी। आईटीएससी क्या हुआ करता था, सेटलमेंट कमीशन हुआ करता था। तो जब भी कोई व्यक्ति कहाँ फंसता था बेटा, किसी भी केस के अंदर में फंसता था, तो उसको जीवन में एक अपॉर्चुनिटी मिलती थी, ये ऑप्शन क्योंकि सिर्फ आप एक टाइम ले पाते थे लाइफ में, उसको जीवन में सिर्फ एक अपॉर्चुनिटी मिलती थी कि भैया इस डिस्प्यूट से आने वाले पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन, टैक्स में कमी नहीं होती थी, इंटरेस्ट में कमी नहीं होती थी, इसका जो पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन था इसकी आप माफी जाके ले सकते थे किससे, सेटलमेंट कमीशन से। बाय डिक्लेयरिंग जो आपने अपनी एडिशनल इनकम अर्न करी है वो डिक्लेयर करके आप क्या कर सकते थे, अपना पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन से इम्यूनिटी ले सकते थे। पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन से जो इम्यूनिटी मिलती थी वो under the income tax act मिलती थी, किसी और एक्ट की नहीं। तो मान लीजिए आपने, आपने अगर, अ, you know drugs बेच के आपको जेल होने वाली है तो आप इनकम टैक्स सेटलमेंट कमीशन में आके इम्यूनिटी मांगेंगे, ऐसा नहीं होता था। ओनली इनकम टैक्स के डिफॉल्ट के कारण जो आप पे पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन आता था, ये पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन को क्या किया जा सकता था, माफी मिल सकती थी in income tax settlement commission. तो भैया इनकम टैक्स सेटलमेंट कमीशन को क्या कर दिया, खत्म कर दिया। इनकम टैक्स सेटलमेंट कमीशन में क्या होता था, सिर्फ बड़े-बड़े केसेस जाते थे, छोटे cases income tax settlement commission में नहीं आते थे। लेकिन अब जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी बनाई गई है, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी में सिर्फ छोटे ही केस जाएंगे, बड़े केस नहीं जाएंगे। हाँ, अभी थोड़ी देर में आपको समझ में आ जाएगा कि ये छोटे केस और बड़े केस के बीच में डिफरेंस क्या है, राइट। सो चेक करिए, income tax settlement commission constituted by central government for settlement of cases ceases to operate with effect from February 21। Consequently no application for settlement of cases before settlement commission can be made after 1st February 21. In order to dispose of the pending settlements, the central government has constituted 7 interim boards for settlements. While pending disputes are being resolved or adjudicated through interim board for settlement commission, it is also necessary to prevent the dispute in future and settle the issue at initial stage. Therefore, in order to provide the early tax certainty small and medium taxpayer, किसके लिए? For small and medium taxpayer, for small and medium taxpayer with effect from 1st April 2021, the new dispute resolution committee has been formulated. जितने भी बच्चे जिन्होंने ऑलरेडी मेरे पास से क्लास की है, याद होगा तो सेटलमेंट कमीशन जा करके interim board for settlement commission से रिलेटेड जितने भी Amendment थे वो हमने ऑलरेडी क्लास के अंदर में पढ़ लिए थे, राइट। कि भैया वो सारे power interim board to settlement commission को चल जाएंगे, जितने भी एप्लीकेशन थे you know settlement commission में पेंडिंग वो automatically interim board for settlement commission को चले जाएंगे। फिर uh, अगर आप you know interim board for settlement commission में नहीं जाते तो एक सेक्शन आया था 245M जो क्या कर सकता है, आपको विड्रॉ करने का ऑप्शन भी दे सकता है। ये सारी बातें हम लोगों ने क्या करी थी, already income tax settlement commission नाम के टॉपिक में पढ़ी थी। अब जितने पेंडिंग एप्लीकेशन थे सेटलमेंट कमीशन के, मेरी बात समझना भाई साहब, आईटीएससी खत्म होकर के इंटरिम बोर्ड बना। इंटरिम बोर्ड का काम क्या कोई नए नए सेटलमेंट को करना है क्या? Answer is no.
इंटरिम बोर्ड का काम कोई नए सेटलमेंट को लेना नहीं था, सिर्फ आईटीएससी के जितने चीजें पेंडिंग चल रही थी वो किसको दे जा रहे थे, interim board for settlement commission. क्योंकि आईटीएससी के जो यू नो बेंच थी ये वो जजेस की थी, हाई कोर्ट जजेस, सुप्रीम कोर्ट जजेस, ऐसे लोग मिल नहीं रहे थे, जिसके कारण आईटीएससी में कई सारी वैकेंसीज आ रही थी। गवर्नमेंट ने बोला यार ये हमने you know एक बॉडी बना करके रखी जिसके अंदर में लोग हमें मिल नहीं रहे हैं केसेस को सेटल करने के लिए, केसेस के केसेस पेंडिंग होते जा रहे हैं, एक काम करो, निर्मला सीतारमन जी ने बोला कि भैया एक काम करो, इस सिचुएशन को बंद करो, ऐसी चीज को ही बंद करो, आईटीएससी नाम की चीज को बंद करो, आईटीएससी के जितने पेंडिंग केसेस थे ये सारे पेंडिंग केसेस इंटरिम बोर्ड को ट्रांसफर करो। इंटरिम बोर्ड के अंदर में ये लेकर के आए चीफ कमिश्नर्स को, इनकम टैक्स के बहुत बहुत सारे चीफ कमिश्नर थे, इनकम टैक्स ने सात इंटरिम बोर्ड बनाए। पूरे इंडिया में जितने केसेस पेंडिंग है इस केसेस पेंडिंग को खत्म करने के लिए सात इंटरिम बोर्ड बनाए गए साहब, सात इंटरिम बोर्ड बनाए गए और सात इंटरिम बोर्ड में सीसी डाले गए, चीफ कमिश्नर्स को डाला गया, बोला कि भैया जितने केसेस पेंडिंग है ये सबको खत्म करो, पुराने केसेस सब खत्म। और एक अप्रैल 2021 से, फर्स्ट अप्रैल 2021 से क्या लेकर के आए, डिस्प्यूट रिजोल्यूशन कमेटी लेकर के आए, सेक्शन 245 MA नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया। यस, कॉन्स्टिट्यूट कौन करेगा, who will constitute, who will constitute DRC? Central government is empowered to constitute one और मोर डीआरसी, तो एक या एक से ज्यादा डीआरसी लाया जा सकता है। यस, अच्छा जी, इसके अंदर में सच पर्सन और क्लास ऑफ पर्सन रहेंगे जो सीबीडीटी स्पेसिफाई करेगा, राइट, जो सीबीडीटी क्या करेगा, स्पेसिफाई करेगा। स्पेसिफाइड ऑर्डर के अगेंस्ट में दिया जा सकता है। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी जो है ये स्पेसिफाइड यू नो ऑर्डर्स के अगेंस्ट में ही सेटल करेगी केसेस को। अच्छा जी, मैं आपको बता देता हूं ये कौन होंगे बड़े आसानी से। पहला, ये वो लोग होंगे जिनके खिलाफ कोई ड्राफ्ट ऑर्डर बना होगा, क्योंकि order means any order including draft order. कई बार आप देखते हो कि पहले आपको ड्राफ्ट ऑर्डर इशू होता है, जैसे अगर आप ई असेसमेंट ही देखो तो पहले आपको ड्राफ्ट ऑर्डर इशू होता है और उसके बाद फाइनल ऑर्डर इशू होता है। तो ड्राफ्ट ऑर्डर को लेकर के भी आप कहां जा सकते हो, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन में जा सकते हो। एग्रीगेट सम और variation proposed does not exceed ten lakh, मतलब ऐसे छोटे टैक्स पेयर जिनका असेसमेंट हुआ 143 में, 144 में, 147 में, और जो वेरिएशन लाया एओ ने वो 10 लाख से ज्यादा नहीं है। मतलब लेट से इनकम 5 लाख रुपीस थी, एओ ने 2 लाख रुपए से बढ़ा दी, 7 लाख रुपीस कर दी। अगर वेरिएशन 10 लाख रुपीस के ऊपर नहीं दिया है एओ ने, तो ऐसे छोटे टैक्स पेयर्स क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी में। ऐसे छोटे टैक्स पेयर क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी में।
इधर आइए, where return file by the assessee and total income does not exceed 50 lakh. ऐसा टैक्स पेयर जिसका रिटर्न ऑफ इनकम 50 लाख से ऊपर नहीं जा रहा, ये डीआरसी में जा सकता है। पहले क्या होते थे, 50 लाख जितने बड़े केसेस आपके डी इसके अंदर में जाते थे, आईटीएससी में जाते थे। अब इन्होंने बोल दिया 50 लाख या उससे बड़े केसेस ही कहाँ जाते थे, सेटलमेंट कमीशन में जाते थे। अब इन्होंने बोल दिया तीन लोग technically you know dispute committee के पास जा सकते हैं, एक ऑर्डर या ड्राफ्ट ऑर्डर लेकर के, दूसरा जिसका वेरिएशन 10 लाख रुपीस से ऊपर नहीं जा रहा, तीसरा तीसरा जिसकी टोटल इनकम ही सरचार्ज की लिमिट को भी क्रॉस नहीं कर रही, 50 लाख को भी क्रॉस नहीं कर रही, ये किसके पास जा सकते हैं, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी के पास जा सकते हैं। बोल सकते हैं कि भैया आप मुझे क्या प्रोवाइड करो, आप मुझे इम्यूनिटी दो। इम्यूनिटी किससे, इधर देखिए पेज नंबर 68, पावर क्या है इनके, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, पावर के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। The DRC committee, subject to condition as may be prescribed, shall have power to reduce or waive the penalty under the Income Tax Act or grant immunity from prosecution or penalty. Technically मुझे लगता है आपको जो क्वेश्चन बनेगा वो इसके ऊपर बनेगा, आपको जो क्वेश्चन बनेगा वो इसके ऊपर बनेगा, what are the power of dispute resolution committee. पहला पावर है कि भैया ये रिड्यूस कर सकते हैं, वेव कर सकते हैं किसी भी तरीके की पेनल्टी को। दूसरा ये पेनल्टी से ये इम्यूनिटी दे सकते हैं किससे, प्रोसिक्यूशन से, of any offence punishable under this act. Yes, अच्छा जी, but such order is not based on, हम कोई भी ऑर्डर डीआरसी के सामने लेके आ सकते हैं, बस ये ऑर्डर किससे रिलेटेड नहीं होना चाहिए, the order is not based on search. हम कोई भी ऑर्डर के खिलाफ डीआरसी में जा सकते हैं, पर ये सर्च पे बेस्ड नहीं होना चाहिए, रिक्विजिशन पे बेस्ड नहीं होना चाहिए, सर्वे पे बेस्ड नहीं होना चाहिए, ना ही ये ऑर्डर किसी इंफॉर्मेशन के बेसिस पे होना चाहिए जो सेक्शन 90 और 90 ए that is DTAA के तहत मिले गए इंफॉर्मेशन के बेसिस पे होना चाहिए। कोई भी ऑर्डर के खिलाफ आप क्या कर सकते हो, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी के सामने जा सकते हो, लेकिन चार ऑर्डर नहीं चलेंगे, सर्च वाला ऑर्डर, सर्वे वाला ऑर्डर, रिक्विजिशन वाला ऑर्डर या डीटीएए के इंफॉर्मेशन के बेसिस पे बना हुआ कोई ऑर्डर, इसके अगेंस्ट में आप कहां नहीं जा सकते बेटा, आप डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी में नहीं जा सकते। अच्छा, फर्दर उन्होंने कुछ और भी कही चीजें हैं, फर्दर कुछ और भी चाहिए भी चीजें हैं। Specified person in relation to a person means who fulfill following condition. He should not be a person in respect of whom any order of detention has been made under conservation of conservation of foreign exchange and prevention of smuggling act. ये वो व्यक्ति नहीं होना चाहिए जिसके खिलाफ कोई डिटेंशन ऑर्डर निकला है under foreign exchange prevention of smuggling act. Yes, Such order of detention should not have been revoked before the expiry of the stipulated period, either on the basis of report of advisory board or review board. Further, further, such order of detention being an order of the provision under section 9 or 12A of the said act do not apply or has been revoked on a report of advisory committee और ये ऐसी other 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 section of the uh, you know Foreign Exchange Prevention of Smuggling Act के तहत दिया हुआ है। इतना आपको कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। इनफैक्ट आप ये पूरा का पूरा प्रोविजन कट कर सकते हो, सीधा सीधा ले जा करके एक ये वो पर्सन नहीं होना चाहिए जिसके खिलाफ कोई डिटेंशन ऑर्डर निकला है फॉरेन एक्सचेंज प्रिवेंशन एक्ट के अंदर में। दूसरा दूसरा B, in respect of whom prosecution or any offence which is punishable under the Indian Penal Code, narcotic drugs, psychotropic substance, Benami Transaction Act, इनके इनके अगेंस्ट में इनके खिलाफ कोई प्रोसिक्यूशन नहीं होने चाहिए। Who is notified by special court, ये कोई स्पेशल पर्सन नहीं होना चाहिए जिसको कोर्ट ने नोटिफाई किया है। In respect of whom prosecution has been initiated under the Indian Penal Code, Indian Penal Code के अंदर में प्रोसिक्यूशन में नहीं आना चाहिए। And fulfil such other condition as may be satisfied. तो भैया देखिए, इन शॉर्ट ये पर्सन नीट एंड क्लीन होना चाहिए। इन शॉर्ट इन पर्सन ये नीट एंड क्लीन होना चाहिए, किसी फॉरेन एक्सचेंज प्रिवेंशन एक्ट के अंदर में कवर नहीं होना चाहिए, इंडियन पेनल कोड में कवर नहीं होना चाहिए जिसके खिलाफ कोई डिटेंशन ऑर्डर मिला हुआ है या कोई स्पेशल कोर्ट के द्वारा नोटिफाइड पर्सन है, बेनामी ट्रांजैक्शन है, इन ट्रांजैक्शंस के अंदर में इनके खिलाफ कोई प्रोसिक्यूशन के ऑर्डर निकले हुए नहीं होने चाहिए, तो ही ये क्या कर सकता है, डीआरसी में जा सकता है। Fifth point, faceless scheme for DRC. In fact जब इन्होंने नया लॉ लेके आया, ये भी कह दिया कि आगे चल के ये जो डीआरसी होगा ये फेसलेस होगा, जैसे आज असेसमेंट फेसलेस होते हैं, तो central government may make a scheme by notification in the official gazette for increasing the efficiency, transparency and accountability, eliminating the difference between dispute resolution committee, optimum utilization resources and introducing a dispute resolution system with dynamic jurisdiction. ये क्या किया जा सकता है, faceless scheme for dispute resolution लाई जा सकती है। कब तक लाएंगे ये लोग? बोल रहे हैं 2023 तक के लेकर के आएंगे, बोल रहे हैं 2023 तक के लेकर के आएंगे। तो भाई साहब बहुत ही सिंपल था, क्या था वापस से एक बार बता दूं आपको। आईटीएससी के जितने भी केसेस थे, आईटीएससी खत्म हो गया 1 फरवरी 2021 को, आईटीएससी खत्म हो गया 1 फरवरी 2021 को। इधर की जितनी पेंडिंग चीजें थी वो किसके पास चलेगी, interim board for settlement commission के पास चलेगी। क्या कोई नए settlement interim board for settlement commission ले सकता है? नहीं ले सकता। तो 1/4/2021 से डिस्प्यूट रिजोल्यूशन कमेटी को लेकर के आया। डिस्प्यूट रिजोल्यूशन कमेटी को फॉर्म कौन करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट इसको फॉर्म करेगा। कौन कौन से केसेस ये एक्सेप्ट करेगा?
ये क्या, सबसे पहली बात, इसके पास पावर क्या है? पावर है सर इम्यूनिटी दे सकता है, किससे? पेनल्टी से दे सकता है और प्रोसिक्यूशन से दे सकता है। पेनल्टी दे सकता है, इम्यूनिटी और प्रोसिक्यूशन से दे सकता है। अच्छा जी सर, कौन कौन अप्लाई कर सकता है? जिसके खिलाफ कोई ऑर्डर इशू हुआ हो या कोई ड्राफ्ट ऑर्डर इशू हुआ हो, जिसके असेसमेंट में variation does not exceed 10 lakhs, या फिर जिसकी total income is up to rupees 50 lakh, या फिर जिसके खिलाफ कोई केसेस नहीं चल रहे हो under the Benami property act, foreign exchange management act, under any other these psychotropic drugs, narcotic drugs, इनके अंदर में कोई केसेस नहीं चालू होने चाहिए। ये लोग अप्लाई कर सकते हैं किसके लिए बेटा? डिस्प्यूट रिजोल्यूशन के लिए। डिस्प्यूट रिजोल्यूशन कमेटी, इसमें अगर कुछ पूछ सकता है तो एक आपका ये पॉइंट पूछेगा, एक आपका ये पॉइंट पूछेगा कि भैया हु कैन अप्लाई, दूसरा आपको पूछेगा तो पावर पूछेगा, दूसरा अगर आपको पूछेगा तो पावर पूछेगा, इसके अलावा कुछ नहीं पूछने वाला। मैं इसे, हाँ मैं इसे एक्सपेक्ट करता हूं कि बहुत हद हो गई तो 2 से 4 के बीच में रेंज कर देगा, उससे ऊपर रेंज नहीं कर सकता। बहुत हद हो गई तो 2 से 4 के बीच में रेंज कर देगा, उससे ऊपर नहीं कर सकता। Is that done? चलिए साहब, सो सर एक और टॉपिक आपका खत्म होता है, एक और टॉपिक आपका खत्म होता है। आज का amendment lecture number part 2 भी यहीं हम खत्म कर रहे हैं, राइट। अगले लेक्चर के अंदर में salary, capital gain, set off, taxation of trust, ये चारों चीज करके हम एटलीस्ट डीटी का पूरा Amendment पोर्शन खत्म कर देंगे, और अगर पॉसिबल हुआ तो उसी के अंदर में इंटरनेशनल टैक्स का भी हम लोग खत्म कर देंगे। तो see you in next lecture. आपको देखते रहिए, ऑलरेडी मैं क्वेश्चन एंड डिस्कशन डाल रहा हूँ मालिक, जितना टाइम मिल रहा है, जो मिल रहा है, सीधा आपको डेडिकेट कर रहा हूँ। अभी भी रात के करीब 12:30 बज रहे हैं, रात के 12:30 बज रहे हैं और हम लगे पड़े हुए हैं। तो ऑब्जेक्टिव बड़ा क्लियर है, बस आपको जितना मिल जाए, जो मिल जाए, जैसे पॉसिबल है। क्वेश्चनर के लिए आधी घंटे का भी टाइम मिल रहा है वो डाल देता हूँ। रिविजन वीडियोस लाना है, एक बार आपके ये Amendment खत्म हो गए फिर मेरे को फटाफट इंपॉर्टेंट टॉपिक के रिविजन वीडियोस लेकर के आने हैं। तो आप बिल्कुल मेरे साथ बने रहिए इस चैनल पे, CA Vijay sarda पे, and see you in the next lecture. Bye bye, take care.